आपको अपने बारे में 3 बातें बताना है जिसमें 2 सच होंगे और 1 झूठ।
मैं बिहार से हूँ। <laughs> मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ और मेरे पास ऑडी है।
आपको फिज़िक्स की कोई भी टर्म देनी है आपके फादर, फोर्स्ड ऑसिलेशन बोल सकते हैं, फोर्स्ड ऑसिलेशन जिसने अपने एम्पलीट्यूड को मेंटेन रखा।
हाँ, फोर्स्ड ऑसिलेशन अच्छा। एम्पलीट्यूड को तभी तो आपको आशु सर कहते हैं यार।
अरे सर, सर क्या आपको लगता है केमिस्ट्री इलॉजिकल है?
केमिस्ट्री? देखो सर मैंने पहले ही बोला मैंने पढ़ा ही नहीं है ज़्यादा। केमिस्ट्री का मुझे कुछ भी नहीं आता। बहुत लंबा जब सवाल हो जाता है तो मैं एक गाना गुनगुनाता हूँ क्लास में। क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, तो तन्हाई दूर करते थे गुना भाग करके।
क्लास का गुंडा एक ही है, वो है एमआर।
तो मैं ऑफलाइन में भी ये बोला करता था कि देख भाई क्लास का गुंडा एक ही है वो मैं हूँ। तो जो नहीं मिले हैं ना उनमें ऐसा है।
सर आप तो आप पीडब्ल्यू के टीचर भी डरते हैं आपसे? हाँ, स्वागत है आप सभी का फन टॉक के इस नए एपिसोड में। और आज के जो अ, टीचर हैं, ये पहले ऐसे टीचर हैं जिनकी सारी वीडियोस मैंने लगभग देखी हैं, क्योंकि ये फिज़िक्स ही पढ़ाते हैं और मैं भी फिज़िक्स का एक टीचर हूँ और मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है। और सबसे बड़ी बात, इन्होंने साबित किया है कि सिर्फ यूट्यूब पे अ, हंसी मजाक या एंटरटेनिंग वीडियो ही ट्रेंडिंग पे नहीं आ सकती हैं, टीचर की पढ़ाई हुई वीडियोस भी ट्रेंडिंग में आ सकती हैं और कैसे एक दिन के अंदर मिलियन में व्यूज जा सकते हैं एक पढ़ाई हुई वीडियो के अंदर। तो स्वागत है एमआर सर का fun talks में।
Thank you so much sir. आ, एक बात मैं भी जोड़ना चाहूँगा कि देखो स्टार्टिंग से आ, मैंने आपके वीडियोस देखे जब कोविड आया था तब से बच्चे और टीचर दोनों ही यूट्यूब पे आने लगे थे थोड़े बहुत और तब से आपके वीडियोस ट्रेंडिंग में सारे एक्सपेरिमेंट वाले हमने काफ़ी एक्सपेरिमेंट आपके देखे हैं और क्लास में उसके बारे में बताया भी है।
बिल्कुल sir.
ऐसा होता है टीचर एक दूसरे से सीखते हैं और हम एक्सेप्ट भी करते हैं कि हाँ हम सीखते हैं।
Thank you so much sir. बिल्कुल सर, बिल्कुल।
<laughs> Thank you sir, thank you so much.
बहुत-बहुत सर वही है कि हम लोग अ, एक दूसरे कई लोग ऐसा बोलते हैं कि कोई टीचर किसी को कॉपी कर रहा है, कोई किसी को कॉपी कर रहा है, बट एक्चुअली ये इंस्पिरेशन होती है।
अच्छी चीज़ें तो कॉपी करना चाहिए ना, किसने बोला कि कॉपी करना गलत है?
बिल्कुल।
अगर मान लो कि मैं कोई लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ, उसमें मेरे से अच्छा सर ने कुछ बताया है, तो मुझे बताना चाहिए ना यार बच्चों को, इसमें बच्चों का भला है।
बिल्कुल सही बात। हुँ।
और हाँ, क्रेडिट देने दे भी देना चाहिए।
ठीक है सर, तो आपके जीवन में फिज़िक्स कहाँ शुरू से था या उस वो कहाँ से आया? वो एंटर कहाँ से हुआ आपकी लाइफ में?
सर काफ़ी बच्चे देख रहे होंगे और काफ़ी बच्चे मतलब बहुत इंटेलिजेंट नहीं होंगे शायद, मैं कंसिडर कर रहा हूँ।
हुँ।
सिमिलरली मेरा भी केस था कि मैं भी बहुत इंटेलिजेंट पढ़ने में नहीं था स्टार्टिंग से ही। तो शुरुआत तो किया मजबूरी में, लेकिन बाद में मज़ा आने लगा, ऐसी बात है।
हुँ।
बचपन से ही मैं जब छोटा था, 5-6 साल का था, तभी से मैं 4 महीने बुआ के यहाँ रहता था, 6 महीने मौसी के यहाँ रहता था, 8 महीने नानी जी के यहाँ रहता था, फिर 6 महीने अपने घर आता था। तो मैंने स्कूलिंग नहीं करी और मेरे घर वालों को भी कोई चिंता नहीं था कि इसको पढ़ना चाहिए।
अच्छा।
ऐसा था कि पढ़ने का जो प्रेशर होता है ना, वो मेरे पे नहीं था और इसके वजह से इर्रेगुलर बेसिस पे स्कूल गया हूँ, गवर्नमेंट स्कूल में, जिसको बिहार में चरवाहा विद्यालय बोलते हैं।
हाँ। हुँ। अच्छा, non attending type.
<laughs> तो वहाँ पे Non attending type नहीं, गवर्नमेंट स्कूल, जहाँ पे मतलब खिड़की खुला होता है, आप क्लास में एंटर तो करते हो लेकिन टीचर के आने से पहले खिड़की कूद के बाहर निकल जाते हो।
अच्छा गवर्नमेंट, ठीक है। अच्छा। <laughs>
तो ऐसा बहुत किया हमने। और इस वजह से मतलब रेगुलर मैं प्रॉपर one two three four five six seven तक पढ़ाई नहीं करी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, मतलब मुझे 8th क्लास तक भी काउंटिंग नहीं आता था, मतलब कुछ भी पढ़ाई नहीं, मतलब प्रॉपर कोई subject history, geography, chemistry, biology, math कुछ नहीं पढ़ा हूँ मैं 8th तक।
अच्छा।
हाँ जी, 8th में पहली बार बोर्ड था इसलिए मुझे स्कूल जाना पड़ा, एडमिशन लेना पड़ा और रेगुलर बेसिस पे मैं गया और 8th में पहली बार बोर्ड था हमारा इसलिए मेहनत करा और थोड़ा बहुत चीटिंग करके पास कर गया। फिर बोर्ड था, बोर्ड भी दिया। फिर इलेवन ट्वेल्थ में मुजफ्फरपुर एक छोटा सा शहर है, बुआ रहती थी मेरी वहाँ पे, तो बुआ के यहाँ पे रह के पढ़ाई करा तो मैं बहुत ही मतलब गली का गुंडा टाइप नहीं होता वैसा था, मतलब लोग डरते थे, मतलब दो चार मोहल्ले के लोग।
अभी अभी भी बहुत सारे टीचर डरते हैं सर।
अरे सर, तो ऐसा था। फिर बोर्ड में मेरे नंबर आए थे ट्वेल्थ बोर्ड में 49% ऑनेस्टली 49%।
अच्छा सर।
इसके वजह से मुझे घर से निकाल दिया गया, मैं भी घर छोड़ के बाहर चला गया। 4-5 दिन तक मैं रेलवे स्टेशन पे भटकता रहा, मतलब 3-4 दिन तक बाहर रहा। उस समय फ़ोन भी नहीं हुआ करता था, था नहीं अपने पास, घर वाले ही परेशान रहे।
हम्म।
फिर दोबारा मुझे मतलब मेरे नाना जी ने बोला कि पढ़ो, और मुझे भी ऐसा रियलाइज हुआ कि एक बार पढ़ के देखते हैं यार क्या होता है।
हम्म।
फिर उसके बाद ऐसा इंसिडेंट हुआ कि काफ़ी मतलब फेलियर जैसा फील होने लगा। मतलब जीवन में बहुत कुछ किया था, लड़ाई झगड़े ये सब किया था, पढ़ाई नहीं किया कभी। और किसी को पीटना हो, किसी को कहीं घेरना हो, किसी को कुछ करना हो, तो इसलिए मुझे बुलाया जाता था स्पेशली, मतलब शहर में नाम था सर अपना।
अरे!
एल एस कॉलेज है एक, जहाँ पे गुंडागर्दी चलता है। जब मैं इलेवन ट्वेल्थ में था तब वहाँ पे बैठता था। तो <laughs> ऐसा जर्नी रहा है, लेकिन बाद में रियलाइज हुआ पढ़ना चाहिए। तो ट्वेल्थ में 49% आने के बाद मैंने ड्रॉप लिया और फिर पढ़ाई करी और दिन रात मेहनत किया।
हम्म।
एक फिजिक्स के टीचर बहुत ही अच्छे मिले थे मुझे, मकबूल हसन सर, वो अभी भी है, आर डी एस कॉलेज के प्रोफेसर है। उनसे ना मुझे फिजिक्स पढ़ने में थोड़ा मजा आने लगा और मैं पैसे इतने थे कि मैं एक ही ट्यूशन ले सकता था, वो मैंने फिजिक्स का लिया।
हम्म।
और मैथ और केमिस्ट्री मैं अपने दोस्तों के साथ बैठ के प्रैक्टिस करता था।
बहुत बढ़िया सर।
और उस समय ऐसा था ना कि जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ के जब हम सेल्फ स्टडी करते थे तो एक ही बुक हुआ करता था, 3-4 दोस्त हुआ करते थे हम, तो एक किताब खोल के रख दिया और अलग-अलग सॉल्व करते थे।
हम्म।
फिर कंपटीशन होता था कौन कितना तेज सॉल्व कर सकता है, कोई पीछे छूट गया तो उसको बताते थे।
बहुत बढ़िया।
इस तरीके से मैंने जेई का, ए आई ट्रिपल ई का पेपर दिया था, उसमें 1 लाख रैंक था मेरा। <laughs> तो एडमिशन कहीं मिलना नहीं था, प्राइवेट कॉलेज में जा नहीं सकता था। फिर दोबारा से मैंने बोर्ड दिया और फिर मैं मुजफ्फरपुर का डिस्ट्रिक्ट टॉपर था, मेरे 82% मार्क्स थे पीसीएम में, और जिसकी वजह से मुझे हिंदू कॉलेज में एडमिशन मिल गया 2009 में, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली।
बहुत बढ़िया सर। हम्म।
तो मेरे पास बीएससी करने का ही ऑप्शन था, मैंने वहाँ से बीएससी किया, फिर एमएससी किया।
हम्म, हम्म।
तो एमएससी में दिल्ली यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस होता है, उसमें मेरा ए I R four था सर।
ओह my God sir.
और एमएससी के अपीयरिंग में ही अ, इसने जो यूजीसी होता है नेट जेआरएफ, उन्होंने अलाउ कर दिया था उसी साल 2012-13 में ही कि आप अपीयरिंग में ही सीएसआईआर जेआरएफ का पेपर दे सकते हैं।
अच्छा।
पहले क्या था कि एमएससी कंप्लीट करने के बाद ही दे सकते हैं, फिर था कि जेआरएफ आप दे सकते हैं और आपको डिग्री एमएससी कंप्लीट होने के बाद मिलेगा।
हम्म।
तो मैंने फर्स्ट सेमेस्टर में ही नेट जेआरएफ क्लियर कर लिया था, उसमें मेरा एआईआर 135 था।
तो मतलब 49% से आपका लाइफ एआईआर फोर।
तो <laughs> ये जर्नी थोड़ा सा मतलब पाई का फेस डिफरेंस आ गया, आप कह सकते हो, एकदम एग्जैक्टली अपोजिट हो गया।
<laughs> बहुत बढ़िया सर।
थोड़ा मजा आने लगा पढ़ने में, पढ़ा, और असंभव नहीं होता है।
हाँ।
अगर आप मुश्किलें आती हैं, पेन होगा, दिक्कत आएगी, लेकिन अगर आप लगे रहोगे ना तो 6 महीना साल भर बहुत होता है अपने सारे हिस्ट्री ज्योग्राफी को बदलने के लिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सर।
तो आप कर सकते हो। और उसके बाद मैंने पीएचडी भी किया सर फिजिक्स में। <laughs> हाँ, मैं पीएचडी हूँ।
अच्छा।
तो साथ साथ मैंने एमएससी कंप्लीट होने के बाद आकाश में पढ़ाना शुरू कर दिया था और फिर सब पैरेलली पीएचडी भी कर रहा था।
हुँ, हुँ, हुँ।
उसके बाद जब पढ़ाने गया तो बहुत चैलेंज आया सर।
हुँ।
मतलब वो इंसिडेंट अगर मैं शेयर करूं, अगर आप बोर ना हो रहे हो, सॉरी।
अरे नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं सर।
<laughs> तो जब मैं गया था पढ़ाने तो पहली बार ट्रेनिंग शुरू हुई हमारी।
हुँ, हुँ, हुँ।
ट्रेनिंग में 16 लोग थे फिजिक्स में, और जब एंट्रेंस टेस्ट होता था, प्रैक्टिस टेस्ट होता था, आकाश की बात कर रहा हूँ, तो उन 16 लोगों में मेरा नंबर आता था 16वां टेस्ट में, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स उतनी नहीं पढ़ी थी।
ये आप आकाश की बात कर रहे हैं। हुँ।
हाँ, बीएससी वीएससी की पढ़ के और फिर रैंक वैंक तो ले आया था।
हुँ।
बीएससी की फिजिक्स अलग है, वो रटने वाली चीजें होती है, उसमें डेरिवेशन होता है, उसमें दूसरा टैलेंट लगता है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ।
इलेवन ट्वेल्थ का बेसिक फिजिक्स है, फंडामेंटल है, वो उतना स्ट्रांग नहीं था।
हुँ, हुँ।
तो मेरा रैंक ना पहले हफ्ते में, पहले 10 दिन में हर टेस्ट में मेरा 16वां रैंक था। तो लोगों ने बोला कि तुम्हें नौकरी से निकाल देंगे, और नौकरी की जरूरत बहुत ज़्यादा थी।
हुँ।
इसलिए ज़रूरत ज़्यादा थी कि बहुत स्ट्रॉन्ग फैमिली से तो आते नहीं थे, इकोनॉमिकली बहुत कंडीशन अच्छी नहीं थी, और 5 साल दिल्ली में रह गया था मैं, बीएससी और एमएससी।
हुँ।
5 साल दिल्ली में रहने के बाद भी घर वालों को उम्मीद होता है कि कुछ कमा के देगा, और बहुत मुश्किल से नौकरी लगी थी।
दिल्ली में हुआ। हुँ।
और उन्होंने बोला कि निकाल देंगे यार, तुम 16वें नंबर पे आ रहे हो, सबको ट्रेनिंग के बाद प्लेसमेंट नहीं मिलता है।
<laughs> हाँ।
उसके बाद मैं वो जो क्लास का टॉपर था उसको पकड़ा, उससे समझा कि कैसे पढ़ना होता है, फिर रात रात भर मॉड्यूल लिया आकाश का और सारे सवाल लगाए
वो टी जो टीचर में रैंक 1 आ रहा था उनसे।
उनसे। हाँ, उनसे समझा थोड़ा सा।
अच्छा।
वो आईटी का था, आईटी दिल्ली का था, एनआईटी तिरुचि के थे 2-3 लोग, उनसे मैंने बात किया, उनसे सीखा, समझा और फिर मेहनत करके टॉप 5 में आने लगा मैं।
हुँ।
फिर मतलब रात रात भर पढ़ाई करके, वो था एक जुनून कि जो करना है बस वो करना है। फिर सब कुछ सेक्रीफाइस करके, सब कुछ मेहनत करके पहली बार मुझे पोस्टिंग मिला जयपुर आकाश में।
हुँ।
जब मैं वहाँ पे पहुंचा तो 3 लोग थे हम, एक सचिन सर हैं, सचिन जाखड़ जो मैथ पढ़ाते हैं, वो मेरे साथ थे वहाँ पे।
हाँ जी। अच्छा, अच्छा।
तो वो हैंडसम भी हैं और उनकी राइटिंग भी बहुत अच्छी है और बोलते भी बहुत अच्छा है। और हमारा प्रॉपर स्कूलिंग हुआ नहीं, तो हमें ना तो पढ़ना अच्छा आता था, जैसे रीडिंग स्कूल जाते तभी होता है ना अच्छा आपका कि रीडिंग करना सीखते हो आप, बोलना सीखते हो, लिखना सीखते हो।
हुँ। हुँ, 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 हुँ।
तो हमारा प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं था, हमें बोलना भी अच्छा नहीं आता था, लिखना भी अच्छा नहीं आता था। फैक्ट है, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मतलब इंटरनेट पे सब कुछ रिकॉर्ड होता है और सब लोग देख रहे हैं।
सही बात है।
तो वहाँ पे डेमो हुआ हमारा, तो सचिन सर का डेमो बहुत बढ़िया हुआ, सब लोगों ने तारीफ करी।
हुँ।
जब मैं गया लिखने तो 40 लोग बैठे थे, मतलब टीचर टीचर। उस समय क्या होता है, एक ब्रेक का पीरियड होता है, जब नीट का पेपर हो जाता है तो एक महीने फ्री रहते हैं टीचर्स।
उसके बाद हुँ, हुँ, हुँ।
तो उस 40 टीचर में से 5-6 टीचर ने इतना लताड़ा मुझे कि तुम अगर पढ़ाना शुरू कर दिए तो बच्चा अगले दिन ही रिफंड लेके चला जाएगा, तुम कभी टीचर नहीं बन सकते।
हुँ, हुँ।
ये फैक्ट है, मतलब इन्होंने बोला गया था मुझे कि तुम पढ़ के आओ, ऐसे पढ़ाओगे तो बच्चा भाग जाएगा, ये सारे कमेंट्स थे।
देख
तो उस समय मैंने सोचा कि मुझे छोड़ देना चाहिए नौकरी, मतलब सच में मैं पढ़ाने के लिए नहीं बना हूँ।
हुँ।
लेकिन वही होता है ना कि दिल पे ले लिया बात की, ऐसे कैसे।
बहुत बढ़िया।
और जो टीचर थे फिजिक्स के, वो हर क्लास में 5 मिनट से ज़्यादा मुझे बोलने ही नहीं देते थे। मतलब 5 मिनट बहुत हो गया, 2 मिनट से ज़्यादा बोलने ही नहीं देते थे। कहते नहीं यार तुम्हारा सीक्वेंस ख़राब है, तुम पढ़ा खर गलत रहे हो, ऐसे नहीं पढ़ाना होता है, काफ़ी सारा चीज़ बोलते थे।
हुँ।
मैंने क्या किया कि उन्हीं के नोट्स कहीं से जुगाड़ कर लिए। उनके नोट्स पढ़ के मैंने एक दिन पढ़ाया, तो उनका कमेंट था कि आज सब कुछ अ, मतलब आज तुमने सीक्वेंस अच्छा पढ़ाया। <laughs> तो ऐसा रहता है कि टीचर जो आपका डेमो ले रहा होता है वही सुनना चाहता है।
हुँ।
ये जर्नी था। फिर वहां से ना अ, बच्चे को जब मैं डाउट बताता था ना तो बच्चा बड़ा सेटिस्फाइंग सा फेस बनाता था आपके सामने।
वो बहुत बिल्कुल।
वो सेटिस्फाइंग सा फेस, वो रिस्पेक्ट ना धीरे-धीरे मुझे लगा कि यार अ, मुझे करना चाहिए कुछ जीवन में, मतलब अच्छा लग रहा, मजा आने लगा।
हुँ।
तो मैं प्रैक्टिस करता। फिर मैंने क्या किया कि जितनी भी कोचिंगें हैं ना, सभी की मॉड्यूल मैंने सॉल्व कर ली।
हुँ।
पूछ-पूछ के ही सॉल्व किया, दूसरे टीचर से हेल्प लेके, बच्चों से, मैंने इंटरनेट से देख के, फिर बच्चे ही कुछ बता जाते थे।
हाँ।
ऐसा तो है नहीं कि बच्चा वहीं आपसे च- पाँच साल पढ़ने वाला है।
सही बात।
पहली बार जो बेइज्जती करेगा बच्चा तो वो अगले साल तो नहीं आएगा, अगले साल तो नया बच्चा आएगा।
<laughs> हुँ।
तो ऐसा मैंने देखा, बहुत क्लोजली फील किया कि बहुत बेइज्जती, बहुत बेइज्जती। मतलब क्लास में मैं गया और एक सवाल एससीबी का कोई बच्चा पूछ लिया, मेरे से नहीं हो रहा। मतलब ठंड के समय में, मतलब आप समझो कि जयपुर में अच्छा पड़ता है, मतलब ठंड चार degree Celsius, दो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में कहाँ कहाँ से पानी निकलता है ना, आप बता नहीं सकता मैं।
हाँ।
मतलब वो एक स्टार्टिंग का फेज होता है। लेकिन यही है टीचिंग में कि अगर कोई टीचर सुन रहा है तो मैं यही कहना चाहूंगा कि जितनी ज्यादा बेइज्जती आप करा सकते हो ना उतनी करा लो, और यकीन मानो कि वो बच्चा अगले साल नहीं आएगा <laughs> जो आपकी बेइज्जती कर चुका है, नया आएगा। और जितना आप ज्यादा अच्छे से सीख जाओगे बेइज्जती करा के, उतना अच्छा हो जाएगा अगले साल।
बिल्कुल।
तो मैंने लगभग लगभग सारे कोचिंग की मॉड्यूल सॉल्व कर दी और अ, बच्चों से मतलब अ, जो भी डाउट पूछते थे उसको बताता था, नहीं आता था तो उनको बोल देता था कल पूछ लेना।
हुँ।
तो मजा आने लगा फिर, और उसके बाद रुका ही नहीं कभी सर।
हुँ।
<laughs>
तो सर आपकी टीचिंग में ना मुझे जैसे अभी आपने बोला कि आप अ, एक प्रकार से गली के गुंडे थे, तो वो टीचिंग में ना आपके वो टच दिखता है और शायद मुझे लगता है कि बच्चों को वो बहुत पसंद है सर।
हाँ जी। हाँ। बच्चे क्या कहते हैं, रिलेट करते हैं ना। जैसे आज मैं बात करूँ तो बहुत इंटेलिजेंट बच्चा शायद हमसे नहीं पढ़ता होगा, बहुत इंटेलिजेंट बच्चा है भी बहुत कम, बहुत जो एकदम इंटेलिजेंट, सुपर इंटेलिजेंट हो।
हाँ। हुँ।
जो मीडियम बच्चा है जिसका थॉट प्रोसेस मिड में चलता है, बहुत कॉमन सेंस, मतलब कॉमन बच्चा है, वही हमसे पढ़ता है।
हुँ, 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 हुँ।
और हम भी उसी तरीके से उठे हुए चीज, जैसे चीजें छोटी-छोटी चीजें में नहीं आती थी तो हमने सीखा, वो भी पढ़ाना शुरू किया तब सीखा।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो हमें वो एक्साइट करती है चीजें, छोटी-छोटी चीजें जब हम समझाते हैं। कई बड़े टीचर्स होते हैं जिनको वो छोटी चीजें बहुत आसान लगती है, स्किप भी कर देते हैं चीजों को, और उनको सच में उनको लगता है यार ये तो सबको आता होगा, और वही चीज हम ऐसे बताते हैं ना जैसे बहुत बड़ी बात हो, तो बच्चे को भी वो सीखने को मिलता है, कहता है हाँ यार ये बढ़िया समझाया।
वो स्किप भी कर देते हैं कभी-कभार या हुँ। बिल्कुल सर। हुँ। सही बात है। हुँ।
बस यही है, मतलब हम एवरेज स्टूडेंट रहे हैं, एवरेज टीचर रहे हैं, तो एवरेज बच्चे हमें पसंद करते हैं ज्यादा।
हुँ। सर आप मतलब आपकी मैरिज हो रखी है, आपकी लव मैरिज है, अरेंज मैरिज है?
आ, मतलब दोनों मिक्स है थोड़ा सा, मतलब जानते थे।
तो अपनी वाइफ से कैसे कैसे मिले? हाँ।
आ, वो एक्चुअल में कुछ दूर के रिलेटिव या ऐसे कहे कि फ्रेंड की सिस्टर थी वो।
अच्छा, अच्छा।
हाँ, तो मतलब पता था थोड़ा बहुत, बस लास्ट मोमेंट पे जब होना था उससे दो तीन महीने पहले, छः महीने पहले बात हुई थी जी।
बहुत बढ़िया सर।
सर आप शुरू से ही ये तो आपने एक्सप्लेन कर ही दिया कि आप शुरू से टीचर नहीं बनना चाहते थे, ये तो मजबूरी में बने आप, उसके बाद आपको मज़ा आने लग गया। सर आपकी कोटा में लाइफ कैसी रही?
कोटा में लाइफ बहुत चैलेंजिंग था।
कितने साल बिताए आपने वहाँ?
3 साल बिताया मैंने कोटा में और कोटा में लाइफ थोड़ी-सी चैलेंजिंग इसलिए थी कि कोटा में मतलब एक लॉबी है, मतलब मैं कहूँ स्टार्टिंग से ही कोटा में एक लॉबी है जिनका बहुत ही डोमिनेंसी है टीचिंग इंडस्ट्री में। जैसे जो सीनियर वो सीनियर, जो जूनियर वो जूनियर, और वो जूनियर कभी भी सीनियर नहीं बन सकता, वो 20 साल बाद बनेगा।
ठीक है। ठीक है। करेक्ट।
ये बहुत था वहाँ पे, मतलब आप कितनी भी मेहनत कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन जो एचओडी कल्चर्स होते थे वो बहुत ज़्यादा डोमिनेंस है।
करेक्ट। हम्म।
ये तो ऑनलाइन है जिसमें हम जैसे लोगों को ऊपर उठने का मौका मिला ऑनेस्टली, नहीं तो एक वो हायरार्की बना हुआ है कि आप 20 साल बाद ही आप उस पोजीशन पे पहुंचोगे।
करेक्ट सर, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
तो हम कोटा में जब स्टार्टिंग में गया था तो एक सर ने पूछा, एक कोचिंग थी अ, सर्वोत्तम, और उस कोचिंग के कुछ 20-30 टीचर रातों रात किसी दूसरे कोचिंग में ज्वाइन कर लिए थे।
सर्वोत्तम।
तो वहाँ पे मुझे जाने का मौका मिला, उन्होंने बुलाया। जब मैं वहाँ पहुँचा तो एक सर बैठे थे, एचओडी सर, उन्होंने बोला कि कितनी क्लास पढ़ा लोगे?
हम्म।
तो मैंने उनसे बोला कि आप जितनी पढ़ाते हो उससे एक ज़्यादा लगाना।
हम्म, <laughs> बहुत बढ़िया।
तो उन्होंने बोला कि हम तो दिन के 7 क्लास पढ़ाते हैं।
<laughs> हाँ।
मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं सर, 8 लगाओ। तो उनको भी बड़ा सरप्राइजिंग लगा ये कौन है, और 2-3 लोग नए मेरे साथ ज्वाइन कर रहे थे, वो भी घबरा गए कि भाई ऐसे नहीं बोलना होता है, तो 4 दिन में छोड़ के चला जाएगा, ये कोटा है, ऐसा है वैसा है।
हम्म। <laughs> हम्म।
लेकिन शुरू किया जर्नी पढ़ाने का, मतलब वो सबसे ज़्यादा संघर्ष वाला पीरियड था टीचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि वहाँ पे 1 घंटे 25 मिनट की क्लास हुआ करती थी और मेरी दिन की 6 क्लास आती थी और एक क्लास में बच्चे होते थे 300, 350, 400, और वहाँ पे नीट में बच्चे ड्रॉप भी ज़्यादा करते थे, मतलब 2 साल, 4 साल, 3 साल ड्रॉपर हुआ करते थे।
हम्म, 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 बिल्कुल।
तो स्टार्टिंग होता था सुबह 7 बजे से और शाम के 7-8 बजे तक लगातार चिल्लाना ही होता था वहाँ पे। मतलब ऐसा था कि हर 10 दिन में मुझे गले के डॉक्टर के पास जाना होता था।
हम्म। <laughs>
अभी तो हम देखते हैं तो ऑनलाइन में मुझे लगता है कि 1/5 मेहनत नहीं कर रहे हम लोग उसके कंपेयर में, लेकिन कहीं ना कहीं वो वाला जो मेहनत है वो काम आ रहा है।
हम्म। बिल्कुल।
वो जो हम ऑफलाइन में बच्चों से इंटरेक्ट करके पढ़ाते थे, बच्चा हमसे डाउट पूछता था, तो आज वो सारी चीज़ें पता है कि यार क्या-क्या डाउट आ सकता है बच्चों को।
हम्म।
मतलब अगर टीचर किसी को बनना है तो ऑफलाइन तो कम से कम 2-3 साल पढ़ाना ही चाहिए।
बढ़िया।
अब डायरेक्टली ऑनलाइन में आते हैं, जैसे आपका भी जर्नी बहुत लंबा रहा है ऑफलाइन का, तो आपको ये चीज़ फील होता होगा कि बच्चे जो हमसे सामने डाउट पूछते हैं ना, वो शायद हम नहीं सोचते थे कि बच्चा इस लेवल पे जाके हमसे क्वेश्चन कर सकता है, तो वो काफ़ी लर्निंग में मदद करता है।
हम्म, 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 हम्म। सही बात है, बिल्कुल। हम्म। ठीक है सर, ऐसा कोई भी एक कंसेप्ट फिजिक्स का जो आपको लगता है एक टीचर की लाइफ को एक्सप्लेन करता है? सर मैं मैं बताता हूँ कि मुझे टॉर्क का कंसेप्ट फिजिक्स मतलब एक टीचर से रिलेट करता है।
हाँ।
मैं ये मानता हूँ कि बच्चा जितना हमसे दूर होगा उतना उसको संभालना मुश्किल हो जाएगा, और जितना हमारे पास होगा, आर्म लेंथ कम होगी, टॉर्क कम लगेगा, उतना संभालना हमारे लिए आसान है।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो मैं हमेशा बच्चों को ये बोलता हूँ या टीचर्स को भी बोलता हूँ कि बच्चों के साथ एक अच्छा रिलेशन बना के रखना बहुत ज़रूरी है।
रिलेशन कनेक्ट करना पड़ेगा आपको, बच्चों के लेवल पे उतरना पड़ेगा, बच्चों से कनेक्ट करना पड़ेगा।
हम्म।
यही गेम ही कनेक्शन का है कि बच्चे के दिल और दिमाग में कितना आप उतर पा रहे हैं, बस वही कनेक्शन का है।
बिल्कुल सर। हम्म। सर आपने पीडब्ल्यू कैसे ज्वाइन किया, वो क्या जर्नी थी?
पीडब्ल्यू का जर्नी ऐसा था कि स्टार्टिंग से जब कोविड वोविड आया तो तभी से या उससे दो चार महीने पहले से ही जो हमारे भी बच्चे थे वो अलग सर के वीडियोस देखते थे। उनको कोटा वाले बच्चे, कुछ बच्चे आके बताते थे कि एक यूट्यूब पे चैनल है वहाँ से हम पढ़ते हैं, तो वहाँ से हमने सर को देखा था।
हमारे बच्चे मतलब कोटा वाले। ठीक है, ठीक है। हम्म, ठीक है।
उसके बाद ऑनेस्टली बताऊँ तो मेरे कुछ दोस्त भी यहाँ पे आ गए थे, उनसे भी हमने बात किया तो उन्होंने बोला कि अभी तो कोई ज़रूरत यहाँ पे है नहीं। लेकिन मेरा मन था ऑनलाइन में आके पढ़ाने का, इसलिए मैंने थोड़ा सा यूट्यूब चैनल भी बनाया था अपना और कोशिश कर रहा था ऑनलाइन पढ़ाने का, बट वो था कि ऑनलाइन कभी नहीं पढ़ाया।
उससे पहले आपने ऑनलाइन कभी नहीं पढ़ाया था। ठीक है।
फिर अलग सर के वीडियोस देखे तो उन, मैंने देखा कि यार बहुत सारे बच्चे उनसे कनेक्टेड हैं, यूपी, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, छोटे-छोटे जगह से उनसे कनेक्टेड है।
हुँ, बिल्कुल। हम्म, एग्ज़ैक्टली सर।
और फिर उनका एससीबी सर का साथ पॉडकास्ट आया था एक, तो वो मैंने देखा था, काफ़ी इंप्रेसिव लगा। तो अभी से मैंने सोचा था कि यार इनके साथ पढ़ाना है। और सबसे बड़ा रीज़न था उनके साथ पढ़ाने का कि उन्होंने बहुत लंबे समय से पढ़ाया भी था यूट्यूब पे और बच्चे उनके साथ कनेक्टेड बहुत ज़्यादा थे और वो कर भी रहे थे बच्चों के लिए बहुत अच्छा।
हुँ। हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो ये बहुत एक्साइटिंग लगा मुझे। तो हमने अप्रोच किया कभी, लेकिन उनका पता ही नहीं था कि कहाँ से पढ़ाते हैं वो, कहाँ रहते हैं और कॉन्टैक्ट कैसे हो सकता है, ये थोड़ा सा इम्पॉसिबल था सा।
हुँ।
एक दिन अचानक से ही एक मेरे दोस्त का फ़ोन आया कि केमिस्ट्री टीचर की ज़रूरत है। हमें केमिस्ट्री नहीं पढ़ाता हूँ, मुझे केमिस्ट्री का सी भी नहीं आता। कई आ, मतलब आप तो केमिस्ट्री फिजिक्स दोनों ही पढ़ाते हो, अलग सर का भी दोनों ही पढ़ाते हैं, मतलब अच्छे, देखो ये अच्छे स्टूडेंट का निशानी होता है।
बिल्कुल सर। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
देखो आपने बचपन में अच्छे से पढ़ाई करी है, हमने तो देखो फिजिक्स रट रट के पढ़ाना शुरू किया।
<laughs> न
सही बात है ये, आप भले ही पढ़ाते पढ़ाते आगे आओ, अलग बात है।
हुँ।
और ये होता है, आप किसी चीज को टाइम दोगे, मेहनत करोगे तो चीजें आपकी हो जाएगी।
एग्ज़ैक्टली।
बट एक अच्छा स्टूडेंट है वो तो सारा सब्जेक्ट पढ़ा सकता है। तो केमिस्ट्री की जरूरत थी, मुझे नहीं आता था केमिस्ट्री, तो मैंने बोला कि पंकज सर, मतलब पंकज सर को ही रिकमेंड करना था, पंकज सिजारिया सर।
हुँ।
तो मैंने बोला कि पंकज सिजारिया सर एक हैं, वो पढ़ा सकते हैं और वो अलग सर के ही कॉलेज से हैं।
हाँ जी, हाँ जी, सर। तो आप उन्हें जानते कैसे थे पंकज सर को?
कोटा में पढ़ाया था हमने साथ में, कोटा में हम साथ में पढ़ाते थे।
कोटा में, ठीक है।
तो पंकज सर का नंबर मैंने उनको दे दिया। फिर पंकज सर के पास कॉल आया, पंकज सर से बात हुई और उसी दिन प्रतीक महेश्वरी सर हैं, उन्होंने बोला पंकज सर से कोई फिजिक्स का टीचर है क्या?
जी, हाँ जी।
तो उन्होंने बोला हाँ एम आर सर है ना।
हुँ।
तो उन्होंने मेरा नंबर दिया उनको।
हुँ। <laughs> ठीक है।
तो इस तरीके से हम दोनों ने एक दूसरे को रिकमेंड किया था यहाँ पे और एक ही दिन आके हमने यहाँ पे डेमो भी रिकॉर्ड किया था।
अच्छा।
लेकिन मेरे जो घर पे मैं पढ़ाता था, मतलब ऑनलाइन मैंने शुरू कर दिया था, एक कोचिंग थी नांदेड़ की, उनके लिए मैं ऑनलाइन पढ़ाता था, उनको वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड करके भेजता था।
अच्छा। रिकॉर्ड करके देते थे।
तो वो जो वीडियो लेक्चर्स थे उन्होंने उनको मैंने दिया था यहाँ पे, बट अलग सर को पसंद नहीं आया, वो घर का रिकॉर्डेड था तो कुछ उनको समझ नहीं आया था प्रतीक सर को।
ठीक है।
तो यहाँ पे आके हमने डेमो रिकॉर्ड किया तो उनको लगा कि नहीं यार ये टीचर तो जोरदार है, मतलब इसको लेना चाहिए, इनसे पढ़वाना है, ऐसा था।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
बट उन्होंने काफ़ी इंतज़ार कराया क्योंकि वो बहुत स्लोली स्लोली बैच जो भी है ला रहे थे, ऑब्वियसली बात है स्टार्टिंग का फेज़ था।
हाँ जी। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
बट uh, पहली बार क्रैश कोर्स उन्होंने एक शुरू किया था हिंदी मीडियम, उसमें मुझे मैं हिंदी मीडियम प्योर पढ़ाता हूँ, मतलब प्योर हिंदी मीडियम मैं लिखता हूँ, बोलता हूँ।
अच्छा। अच्छा, ये मुझे नहीं पता था सर।
हाँ प्योर, जैसे कोटा और जयपुर में फिफ्टी फिफ्टी फोर्टी थर्टी परसेंट तो हिंदी मीडियम बैच बनते ही बनते हैं।
अच्छा। हिंदी मीडियम में हो।
तो हर टीचर को हिंदी मीडियम पढ़ाना ही होता है, बहुत रेयर ही कोई टीचर होगा।
हुँ। आप वैसे हिंदी मीडियम से ही पढ़े हैं?
मैं तो मतलब एट्थ तक तो कुछ पढ़ा ही नहीं, उसके बाद हिंदी मीडियम से पढ़ा।
नहीं मतलब हाँ। अच्छा, ठीक है।
हाँ तो हिंदी की थोड़ी सी पता है। और दूसरी बात ये है ना कि पढ़ के तो पढ़ाना है चीज़ें को स्टार्टिंग से, तो अपना हिंदी पढ़ के पढ़ाने लगे और मजबूरी है बैच लेना वहाँ पे।
ये बात तो सही है स हुँ।
आप मतलब कोई ऐसा ही हो सकता है मतलब 2-4 परसेंट लोग कोटा या जयपुर में जो बिल्कुल ही टच नहीं है, जैसे दिल्ली से गए हों, बोले मैं तो ले ही नहीं सकता हिंदी, बोल ही नहीं सकता, तो वो नहीं बोल पाएँगे, नहीं लेंगे।
हुँ। हुँ। बिल्कुल सर, मेरे लिए पॉसि हाँ।
तो ऐसे कुछ ही लोग थे, नहीं तो बाकी सब लोगों को हिंदी में पढ़ाना ही होता है।
ठीक है।
तो प्योर हिंदी में बैच था एक यहाँ पे, तो मैंने प्योर हिंदी में यहाँ का बैच पीडब्ल्यू में पढ़ाया था क्रैश कोर्स।
अच्छा।
हाँ, और फिर एक इंग्लिश मीडियम भी क्रैश कोर्स उन्होंने दिया, वहीं से जर्नी स्टार्ट हुआ, काफ़ी बच्चों ने पसंद किया।
हुँ।
वहीं से एक वो एम आर स्टार का कंसेप्ट भी इन्वेंट हुआ।
बहुत बढ़िया सर। हाँ।
<laughs> जो अलग सर भी पहली बार जब मिले थे तो उन्होंने भी यही पूछा था कि ये एम आर स्टार क्या है?
हाँ, मेरा अगला सवाल ही ये है कि जब आप पहली बार मिले अलख सर से, तो वो एक्सपीरियंस कैसा था?
<laughs> मतलब एक तो था कि फ़ोटो लेना है सर के साथ।
हाँ।
<laughs> जैसे आपके साथ ही मिला तो मुझे था कि आपके साथ ही फ़ोटो लेना है। वो नहीं, नहीं जो सही बात नहीं, ईमानदारी से देखो रहता है।
अरे सर मुझे लेना है। नहीं, नहीं। हाँ, हाँ, हाँ।
अब मैं आपके साथ बैठ चुका, मिल चुका, तो शायद आपकी वैल्यू थोड़ी कम हो जाएगी।
हुँ। हुँ। बे एग्ज़ैक्टली बिल्कुल, <laughs> बिल्कुल सर।
या वो, वो अलग सर के साथ भी वही है कि अब हम रोज बैठते हैं, रोज बातें करते हैं, तो वो रहता है कि ठीक है अलग सर ही तो है।
हाँ, पर हाँ।
लेकिन पहले था कि आशु सर के साथ मिलना है, अलग सर के साथ मिलना है, तो पहले जाके फोटो लेना है, ऐसा था मतलब ऑनेस्टली मतलब ये था।
हुँ, सही बात है। हुँ। तो जब वो मिले तो क्या मतलब क्या बात हुई, कैसा हुआ?
मैं पहली बार क्रैश कोर्स कंप्लीट पढ़ा के यहाँ आया था। सर ने बोला था कि आप दिल्ली आ जाओ, सब लोग एक साथ बैठ के एक जगह से पढ़ाएंगे।
अच्छा।
तो मैं मूव किया यहाँ पे और मिला, तो सर आए, तो पहले तो देख के जैसे मेरी हाइट बहुत छोटी है, बहुत लंबा नहीं हूँ, और सर को भी स्क्रीन पर देख के पता नहीं चलता है।
हुँ।
तो सर भी आया तो बोले, मैंने देखा उनको तो मुझे लगा अपने जैसे ही है।
बिल्कुल।
<laughs> तो पहली बार उनको देख के लगा कि हाँ यार, मतलब लगता है ना कि पता नहीं क्या होंगे, कैसे होंगे। फिर देखा तो बोले अपने जैसे ही है, कोई बात नहीं।
हाँ। हाँ।
फिर बात होते हुआ तो सर का भी पहला सवाल मेरे से यही था कि एम आर स्टार क्या है?
हुँ।
हम कि सर एम आर स्टार तो कुछ नहीं है। तो बोले कब से शुरू किया था इसको, और आ, मतलब बच्चे पसंद कर रहे हैं इस चीज़ को, तो ये क्या है, कैसे है, इसके बारे में बताओ।
हुँ। हाँ, बिल्कुल।
तो मैंने बोला सर ये शुरू ही आप पीडब्ल्यू में आके किया था, ऐसा कुछ नहीं है।
हुँ।
बट क्या होता है कि बच्चा ना जब हम पढ़ाते हैं तो सभी चीज़ों को बराबर फोकस करता है, तो किसी पर्टिकुलर चीज़ पे हम फोकस उसका बढ़ाना चाहते हैं, तो उस पर्टिकुलर थिंग को हम वैसा एम आर स्टार बोल देते हैं, एक सोच को बोल देते हैं, थोड़ा बहुत ऑप्शन एलिमिनेशन को, या फिर ऐसा रहता है ना कि जैसे लिमिटिंग वैल्यू पुट करके कई सवाल सॉल्व कर रहे होते हैं, इस चीज़ को बस हम उसके फॉर्मेट में अलग कर देते हैं ताकि बच्चा उस पर फोकस करे बस, और कोई रॉकेट साइंस नहीं है।
हुँ। एग्ज़ैक्टली। हाँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ। फ़ोकस करे। हुँ। सर यहाँ इसी से एक और सवाल मेरे मन में आया कि ये रामलाल और ये युगांडा का क्या खेल है मतलब सर?
<laughs> मतलब पहले मैं ज़्यादा यूज़ करता था, लेकिन कई बार ऑनलाइन में आने के बाद ना छोटी-छोटी चीज़ें ना बहुत ज़्यादा हार्म करता है।
हाँ जी। अच्छा।
मतलब ऑनलाइन टीचर का जर्नी बहुत पेनफुल है, मैं ईमानदारी से बताऊँ तो।
हुँ।
ऑफलाइन इट्स मतलब बहुत रिलैक्सिंग है कि आप जाते हो क्लास में पढ़ाते हो और आप चार क्लास लो, पांच क्लास लो, क्लास के बाहर गए, क्लास का टेंशन खत्म।
बिल हुँ।
लेकिन ऑनलाइन में क्या होता है कि आप छोटे-छोटे जो वर्ड्स बोलते हो ना, बच्चों को समझाने के लिए ही बोल रहे हो, आप रिलेट करने के लिए बोल रहे हो, लेकिन वो ऑनलाइन की दुनिया में कहीं कोई आ, दो सेकंड का क्लिप कट के बहुत ज़्यादा, जैसे युगांडा वर्ड में बोलता था, हम युगांडा से आया यार, पढ़ ले थोड़ा, है ना, <laughs> युगांडा वासी कही के।
हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। <laughs> अच्छा, वो यहाँ से आया, ठीक है।
अब उस पर भी मैं क्रिटिसाइज हुआ बहुत ज़्यादा। मैंने माफ़ी भी मांगा कि मेरा मतलब कुछ खास नहीं है कि मैं किसी को पीछे कर रहा, किसी को आगे दिखा रहा हूँ, मतलब ऐसे ही वर्ड बोल दिया मैंने बस।
हुँ। हाँ, उम, बिल्कुल। हाँ।
और रामलाल मतलब कैरेक्टर था मेरा, एक स्यूडो फोर्स जब समझाते हैं ना तो ऑब्जर्वर एक्सेलरेटिंग फ्रेम में होता है, तो उस वहाँ से रामलाल का इन्वेंशन हुआ कि रामलाल एक शैतान बच्चा है जो बैठ के ऑब्जर्वेशन नहीं लेता, वो दौड़ता हुआ ऑब्जर्वेशन लेता है।
हाँ जी, हाँ जी। हुँ। अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ।
तो दौड़ता हुआ जब एक्सेलरेटेड होगा तो वो क्या-क्या चीज़ें ऑब्जर्व करेगा डिफरेंट, वहाँ से उसका कैरेक्टर इन्वेंट हुआ।
हम्म। तो ये कैरेक्टर आपने बनाया खुद से रामलाल रामलाल, बहुत बढ़िया।
बनाया था फिज़िक्स में, हाँ। हाँ, रामलाल कैरेक्टर बनाया था, वो स्यूडो फोर्स लगाने के लिए ही बनाया था कि जैसे हम कहते हैं ना कि मैं यहाँ से ऑब्जर्वेशन ले रहा हूँ, तो बच्चों को फ़ील नहीं होता कि यहाँ मतलब कौन ले रहा है, कहाँ कौन बैठा है, कहाँ बैठा है।
हुँ। अच्छा। हुँ। हाँ, तो आपने हुँ।
तो मैं उसको बिठा देता था कि ये रामलाल है, यहाँ पे बैठ के ऑब्जर्वेशन ले रहा है ये।
तो सर आपने मतलब कि अभी तक सबसे अजीब एक्सपेरिमेंट कौन-सा ट्राई किया है? जैसे मैंने देखा आप क्लास में साइकिल ले गए थे, आप सिलेंडर
अच्छा इसको अजीब है मतलब थोड़ा अजीब हाँ, बोल सकते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस में साइकिल कैसे जाएगा? क्योंकि ऑफ़िस के अंदर साइकिल लाना अलाउड नहीं है।
बिल्कुल सर। हाँ। <laughs>
मैं क्या था कि अ, वो कंसेप्ट पढ़ा रहा था कि एक बड़ा पुल्ली छोटे पुल्ली से जब कनेक्टेड होता है, तो उनका टेंजेंशियल वेलोसिटी सेम होगा क्योंकि कनेक्टेड है वो स्ट्रिंग से, तो सेम ही स्पीड से स्ट्रिंग मूव करेगा, लेकिन एंगुलर वेलोसिटी छोटे वाले का ज़्यादा होगा।
हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। छोटे वाले का ज़्यादा होगा।
सही बोल रहा हूँ ना शायद?
बिल्कुल सर, अरे बिल्कुल सर।
हाँ, ठीक है <laughs> कुछ गलत ना हो जाए तो।
नहीं, नहीं सर।
तो वो चीज़ समझाना था मुझे और उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कहाँ होता है वो मैं बता रहा था कि साइकिल में होता है या फिर आप वो आटा चक्की देखते होंगे ना जो गेहूँ मतलब पीसता है, आटा वगैरह में कनेक्टेड होते हैं, पुल्ली घुमाते हैं तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। बनाते हैं और वो हुँ, हुँ, हुँ।
तो बच्चा 2-4 बच्चे बोले कि नहीं समझ आया, नहीं समझ आया। तो मैंने बोला ले साइकिल ले आओ नीचे से।
हाँ।
पटना विद्यापीठ में मैं पढ़ा रहा था वहाँ पे।
अच्छा, तो वहाँ ऑफलाइन बच्चे भी थे क्या?
तो विद्यापीठ में और नहीं, नहीं मैं स्टूडियो में था।
अच्छा स्टूडियो में थे आप।
ऑफलाइन बच्चे पढ़ रहे थे वहीं पे, बट मैं स्टूडियो में था।
ठीक है, ठीक है।
तो उन्होंने बोला साइकिल नीचे से ले आओ। अब वहाँ पे क्या था लिफ्ट बड़ी होती है कोचिंग वोचिंग में, तो वो साइकिल ले आया, फिर वो मैं साइकिल में दिखा रहा था, तो वही वीडियो वायरल हो गया।
हुँ। हाँ। बहुत बढ़िया स
एक मैं वो समझा रहा था, किसी भी चीज़ को घुमाने के कितने तरीके हो सकते हैं, उसके लिए एक सिलेंडर ले आया और घर से मैंने सिलेंडर जैसे घर से पढ़ा रहा था, अब सिलेंडर लाना था।
देखिए मैंने
अब मैं बोलूँ कि चलो मेरे दिमाग में है कि सिलेंडर ला के मैं घुमा के दिखाता हूँ कि क्या-क्या एक्सिस हो सकता है, कि जब हम सिलेंडर डिलीवर करने जाते हैं तो नीचे रख के लात मार देते हैं, तो वो अपने सेंट्रल एक्सिस का ऐसे घूमता है।
हाँ। हुँ, बिल्कुल।
अब कोई रामलाल टाइप बोला कि इसको घुमाओ तो कोई ऐसे भी घुमा सकता है। तो यही चीज़ मुझे बताना था।
हाँ।
अब मुझे सिलेंडर चाहिए। अब मेरे दिमाग में जो आ जाता है मैं वो लेके आता हूँ फिर कहीं से भी, ये थोड़ा रहता है।
हुँ। बहुत बढ़िया।
तो मैं गया, घर में सिलेंडर लगा था और गलती से क्या हुआ कि वो 10 दिन पहले ही लगा था सिलेंडर, भरा हुआ था वो।
भारी था अच्छा।
<laughs> हाँ, मैंने जोश में उठाया उसको, ये तो भरा हुआ है, खाली सिलेंडर मिल नहीं रहा, लेकिन अब सिलेंडर लेके जाना है।
हाँ। हुँ।
तो वही सिलेंडर मैं कंधे पे उठा के लेके और फिर चला गया।
बहुत बढ़िया, तो वो पेड बैच की वीडियोज़ हैं।
हाँ, वो क्लासेस में अपन मतलब ये एफर्ट्स करते हैं।
ठीक है।
जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड बनाना होता था, तो जैसे टूथपिक नहीं होता है, टूथपिक जो अपन रखते हैं घर में, तो उससे बड़ा सुंदर बन जाता है।
हुँ। हाँ जी, टूथपिक हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जैसे आप एक अ, आटा ले लो, उसको रख दो और उसके चारों तरफ से कोरोना वायरस टाइप लगा दो टूथपिक को, तो इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर देता है।
अच्छा।
फिर एक लाइन अ, ऐसे एक फोम का रॉड ले लिया, रॉड में चारों तरफ से उसको लगा दिया वो इलेक्ट्रिक फील्ड।
हुँ।
तो ऐसे एक्सपेरिमेंट करके दिखाने में जैसे एक तो ये है कि ऑनलाइन में आप वो भी दिखा सकते हो, एनिमेशन वीडियो, सिमुलेशन भी दिखा सकते हो, लेकिन कहीं ना कहीं इस चीज़ से और ज़्यादा थ्री डी का रियलाइजेशन होता है बच्चों को, जो आप सच में परफॉर्म कर रहे होते हो।
तो बच्चा खुद घर में देख सकता है सर, खुद कर खुद कर सकता है।
हाँ, बच्चा वो करके देख लेता है, तो ये चीज़ अ, अच्छा रहता है बच्चों के लिए, रिलेट कर पाता है चीज़ों को।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। सर अ, आपका क्या ओपिनियन है जो अभी पीडब्ल्यू में कुछ कंट्रोवर्सीज़ हुई, आपका क्या कॉल है इस पे मतलब?
हुँ। हाँ, ये तो मुश्किल सवाल पूछ लिया आपने।
<chuckles>
कंट्रोवर्सी तो शायद अ, आप ऐसे समझे तो कुछ नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि अ, बच्चों के हिसाब से टीचर को पढ़ाना है और कहीं न कहीं टीचर पढ़ा रहे हैं, तो बच्चों के लिए तो अच्छी बात है कि टीचर पढ़ाना चाहिए, टीचर पढ़ाना ना छोड़े।
हुँ। हुँ। हाँ, चाहिए।
तो टीचर पढ़ा रहा है तो उससे पढ़ना चाहिए बच्चों को।
बहुत बढ़िया।
अब उसको जिस भी टीचर से जहाँ भी पढ़ना है वहाँ पे पढ़ता रहे, अच्छी बात है।
बहुत बढ़िया।
जैसे क्या होता है कि किसी टीचर बच्चों का रहता है कि मुझे इस टीचर से ही पढ़ना है, तो ठीक है भाई, तुम्हें करियर बनाने का एक ही साल मिलता है बच्चों को, तो उसको पढ़ना चाहिए।
हुँ। हुँ।
और टीचर के लिए भी मैं कहूँ तो बच्चों को ज़्यादा जजमेंटल नहीं होना चाहिए कि टीचर अ, कहाँ पढ़ा रहे इससे फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ता है मेरे हिसाब से।
हुँ। ठीक।
हाँ, टीचर ईमानदारी से पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा है, फ़र्क इस बात से पड़ता है, बस।
सर मतलब आपको ऐसा लगता है कि ये मेरा पर्सनल सवाल है, मतलब आपको इसका आंसर नहीं भी देना हो तो आप रहने देना, कि ये सब कंट्रोवर्सी से बच्चे का किसी भी तरीके से मतलब ऐसा नहीं कि कोई पर्टिकुलर एडटेक से ही, बट किसी भी तरीके से थोड़ा-सा अ, उसको अजीब लगता है कि यार टीचर इस वजह से छोड़ के जा रहा है या इस वजह से छोड़ के जा रहा है, तो उसका एक ट्रस्ट ब्रेक होता है ऑनलाइन।
हाँ। हुँ, हुँ। नहीं, ट्रस्ट ब्रेक तो देखो सर, जैसे अ, मैं सिर्फ़ अ, 2-4 टीचर का नाम नहीं लूँगा, उससे ये जो भी इंसिडेंट ऐसे होते हैं, उससे तो ट्रस्ट आपसे भी कम होगा बच्चों का, आपसे भी कम होगा, सबसे कम होगा।
हाँ जी। हुँ। वही वही मैं पूछ रहा हूँ, सबसे कम होगा।
बच्चे का फ़ेथ तो हम सबने लूज़ किया है।
हाँ। हुँ।
बच्चा एक एक कहीं न कहीं रोल मॉडल बना के हमें रखता है, ठीक है? और फिर जब ऐसी चीज़ें कहीं न कहीं होती है तो कुछ चीज़ें देखो अ, सभी बच्चे देख भी रहे हैं, तो आपके घर में भी बहुत सारी चीज़ें कुछ होता होगा, तो आप हर चीज़ें पड़ोसी से तो नहीं बताओगे।
ये बात ज़रूरी है, बिल्कुल नहीं करना चाहिए सर।
ये हर चीज़ पड़ोसी से तो नहीं बताओगे, हर एक चीज़ का लिमिट होता है, हर एक चीज़ को सॉल्व करने का एक तरीका होता है, एक नज़रिया होता है।
हुँ। बिल्कुल।
तो आपको उस तरीके से सॉल्व करना चाहिए जिसको अ, जितना बताना है उतना ही बताते हैं हम, सब कुछ बच्चों को नहीं बताते।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
बच्चों को तो सिर्फ़ पढ़ाना है ना, उसको तो कंटेंट की बातें करनी चाहिए बच्चों से तो।
एग्ज़ैक्टली।
तो ये है थोड़ा-सा कि फ अ, बच्चों का ट्रस्ट लूज़ तो हुआ है।
सही बात है सर। हुँ।
बच्चे मतलब कहते हैं अरे हटाओ यार इनको, इनसे सच में इमोशनल बॉन्ड बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है, ये लोग ऐसे ही हैं। तो थोड़ा-सा ओवरऑल ट्रस्ट बच्चों का फ़ेथ लूज़ हुआ है।
बिल्कुल। सर आपको कभी अपने स्टूडेंट से कोई प्रपोज़ल मिला हो, कुछ बच्चे ने आपको बोला हो कुछ?
बच्चे तो रोज़ कहते हैं कि सर बहुत अच्छे लगते हो आप, बढ़िया पढ़ाते हो।
नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल बढ़िया वाला प्रपोज़ल।
मतलब समझ नहीं पा रहा मैं।
सर किसी लड़की ने आपको कुछ बोला हो कि सर मैं आपसे प्यार करती हूँ या ऐसा कुछ, आपकी शादी से पहले ही?
नहीं। स्टार्टिंग में जब आप करियर शुरू करते हैं ना तो काफ़ी यंग होते हैं, तो उस समय थोड़ा बहुत बच्चों के मन में ऐसा रहता है और टीचर के मन में भी ऐसा रहता है।
हुँ।
ऐसा नहीं कि सिर्फ वन वे होता है, जो फैक्ट है मैं बताता हूँ। कई बार अ, दोनों तरफ से होता है ऐसा जब स्टार्टिंग फेज़ में होते हैं तो।
बिल्कुल सही। हुँ।
लेकिन ये सारी चीज़ें ऐसी है कि आप अब उस पोजीशन पे नहीं, आप टीचर बन गए ना भाई।
हुँ।
टीचर बन गए तो आप एक आइडियल होते हो बच्चों के लिए, तो मना ही करना होता है, आता तो है।
<laughs> ठीक, अभी भी आते हैं सर?
नहीं सर, अब बच्चे पसंद नहीं करते, अब तो अब तो <laughs> उम्र हो गया।
<laughs> ठीक है। <laughs> अ, नहीं, ठीक है सर, अब कुछ रैपिड फायर क्वेश्चन है <clears throat> जिनके आंसर आपको जल्दी-जल्दी देने होंगे।
ठीक है सर।
सबसे महँगा गिफ्ट जो आपने किसी को दिया और क्या?
गिफ्ट देना और लेना मुझे पसंद नहीं है बचपन से ही। तो मैंने ज़्यादा गिफ्ट कभी किसी वाइफ़ को भी मैं गिफ्ट नहीं दे पाता, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते रहते हैं घर में कि कभी कुछ नहीं दिया, कभी कुछ नहीं दिया।
अच्छा, ठीक है। <laughs>
तो मतलब सच में मुझे मतलब ये फ़ॉर्मेलिटी पसंद नहीं है गिफ्ट देना।
हुँ।
पैसे दे देता हूँ मैं किसी को, जैसे रिलेटिव है या कहीं किसी चीज़ की ज़रूरत है, भाई है, कोई भी है, तो पैसे दे देता हूँ, बट गिफ्ट नहीं दे पाया मैं आज तक किसी को।
<laughs> हुँ, हुँ, हुँ। ठीक है। सबसे अच्छी टिप जो आपको आपके बचपन में मिली हो?
बचपन में नहीं, टीचिंग स्टार्ट करते समय ज़रूर मिला था।
क्या मिला था सर?
टीचिंग स्टार्ट करते समय मिला था कि जब मैंने पूछा था एक अच्छे टीचर से कि सर आ, कैसे पढ़ाना चाहिए?
हुँ।
तो उन्होंने बोला था देखो कैसे पढ़ाना चाहिए कोई इसका रॉकेट साइंस नहीं है, बस तुम क्लास में जब जा रहे हो ना तो कितना ऑनेस्ट हो, बस इसी बात से फ़र्क पड़ता है कि तुम कितनी ईमानदारी से कंटेंट को समझाने की कोशिश कर रहे हो, चाहे एक ही बच्चा क्यों नहीं पढ़ रहा है, लेकिन वो बच्चा अपना समय, पैसा सब कुछ दे के आया है तुम्हारे पास कि वो कुछ सीख के जाएगा।
हुँ। हुँ।
अब 40 बच्चों में से हो सकता है दो ही बच्चे का बहुत प्योर इंटेंट हो, लेकिन उस दो बच्चों का नुकसान नहीं होना चाहिए। तो तुम जब पढ़ाओ तो पूरी ईमानदारी से पढ़ाओ और बाकी चीज़ें भूल जाओ।
नहीं होना चाहिए।
देखो अ, सर लाइफ में ना बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं हमारे लाइफ में, अ, शायद हम जितना नहीं सोच पाते उससे भी बुरी बुरी सिचुएशन आपके लाइफ में क्रिएट होता है, होता सबके लाइफ में होता है, हुआ भी है।
हुँ।
अब उस मोमेंट पे आदमी एकदम टूट जाता है और शायद उसके दिमाग में उस हालत में नहीं होता कि वो पढ़ा पाए, लेकिन फिर भी आपको कदम उठाना पड़ता है, क्लास में जाना पड़ता है।
हुँ।
फिर बच्चे के बारे में हम सोचते हैं कि यार वो तो उसका तो कैरियर है, उसकी क्या गलती है।
हुँ, एग्ज़ैक्टली सर।
तो ये था कि मतलब अ, ईमानदारी से पूरी शिद्दत से जो आप काम कर रहे हो उसको करो बस। ये टिप था कि अ, अच्छा पढ़ाने के पीछे कोई वो नहीं है कि आप ये सवाल सॉल्व कर लो या ये किताब सॉल्व कर लो तो अच्छा पढ़ाओगे, नहीं।
हुँ। सही बात।
अभी भी बहुत सारे जो यंगस्टर्स हैं, मैं बहुत लोगों को ऐसा जानता हूँ, कहते हैं कि ना कि मुझे पढ़ाने से पहले ना पूरा एससी वर्मा सॉल्व करना है, मुझे पढ़ाने से पहले ये किताब सॉल्व करना है।
हुँ। हम्म।
ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आपको पढ़ाना है तो आपको चाहिए ईमानदारी और उसमें 100% आपका इंटरेस्ट और इंटेंट है ना पढ़ाने का, तो आप बहुत अच्छे टीचर बन जाओगे।
हुँ। हुँ, हुँ।
चाहे आप एससी वर्मा सॉल्व किए हैं ये हो या नहीं किए हो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं, सही बात।
मैंने कोचिंग 2-3 कोचिंग इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल ही सॉल्व किए, मैंने एससी वर्मा सॉल्व नहीं किया। अब शायद मुझे लगता है इतनी जरूरत भी नहीं है, जो पढ़ाते हैं वो नीट में आ ही जाता है और बच्चे समझ ही जाते हैं, तो ठीक है।
सही बात है। हुँ।
तो ये था सर एक टिप जो टीचर ने दिया था।
सर ऐसी कोई जगह जहाँ आप गए आपको सबसे अच्छी लगी और एक जगह जहाँ आप जाना चाह रहे हैं? युगांडा नहीं।
युगांडा तो जाना पड़ेगा अब <laughs> इतने डिमांड में ना वहाँ घूम के आना पड़ेगा। और सर घूमने का भी इतना शौक नहीं रहा, मतलब अब पता नहीं मतलब बोलना ठीक है कि नहीं, कितना ऑकवर्ड लग रहा होगा, कितना खराब लग रहा होगा, मुझे नहीं पता।
हुँ। नहीं, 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 बिल्कुल नहीं।
लेकिन सर मतलब बचपन से बहुत इतने रिच थे नहीं हम लोग, हॉलीडे कल्चर हमारे यहाँ नहीं है। जैसे दिल्ली में जो रहते हैं ना लोग, तो कहते हैं कि वो आप 3 महीने काम करो फिर 15 दिन कहीं घूम के आओ, ये हॉलीडे कल्चर होता है।
अच्छा।
जब हम यहाँ पे काम भी कर रहे थे, कहीं बाहर पढ़ा भी रहे थे, तो छुट्टी मिलती है तो घर भाग के जाते हैं।
हुँ।
हमारे यहाँ घर जाने का कल्चर है, वही हॉलीडे हमारा है। मतलब अ, बिहार से लोग तो जनरली बाहर ही जाते हैं, मैं बिहार से हूँ, तो जनरली लोग बाहर काम करने जाते हैं, पढ़ने जाते हैं, तो हमें छुट्टी होती है तो घर आते हैं।
हुँ। हाँ जी। हुँ।
अब मैंने रिसेंटली गोवा और कहीं इधर गैंगटॉक, मनाली, मैं अभी मतलब पिछले 1 साल में घूम के आया हूँ।
तो इनमें सबसे अच्छी जगह कौन-सी लगी आपको?
गोवा अच्छी जगह है, गोवा अच्छ गोवा में अच्छा लगा कि जहाँ हम रुक रहे रुके हुए थे रिज़ॉर्ट था और रिज़ॉर्ट के सामने ही बीच था, तो वो बड़ा ही सैटिस्फाइंग था वहाँ पे टहलना शाम को या रात में, सुबह में, ये अच्छा लगा।
गोवा अच्छी गोवा में अच्छा क्या लगा आपको? अच्छा। हाँ। हुँ। सर आपके हिसाब से आप नर्क में जाएँगे या स्वर्ग में?
स्वर्ग में सर, बहुत अच्छा काम किया है।
<laughs> बहुत बढ़िया सर, ठीक है।
ये बच्चे बता देंगे <laughs> कहाँ जाना चाहिए।
सर आप खाना पकाना जानते होंगे थोड़ा-बहुत। सबसे अच्छा क्या सबसे अच्छा क्या पकाते हैं आप?
हाँ, बिल्कुल, नहीं, नहीं सब कुछ, सब कुछ। नॉन-वेज बट मैंने छोड़ दिया अब खाना।
अच्छा।
हाँ, मतलब काफ़ी
सर ये बड़ी तुक्के की बात है, अभी तक मैं 3 पॉडकास्ट ले चुका हूँ। तीनों में जो-जो टीचर्स आए हैं, सबने यही बोला है कि मैं बहुत शौक से खाता था, लेकिन अब मैंने छोड़ दिया है। अब तो मैं भी सोच रहा हूँ कि मैं भी छोड़ दूँगा। आपका रीज़न क्या है छोड़ने का सर?
मतलब सडन कुछ हुआ मेरे लाइफ़ में, उसके बाद मैंने डिस मतलब छोड़ दिया फिर उसको।
अच्छा, ठीक है। कोई रिलिजियस कारण है मतलब?
नहीं, नहीं रिलीजियस नहीं।
अच्छा, ठीक है, ठीक है।
सॉर्ट ऑफ रिलीजियस बोल सकते हैं थोड़ा बहुत, बट छोड़ दिया।
ठीक है, ठीक है।
बट पहले बहुत शौक से खाता था, मतलब मैं खाना बनाना मुझे सब कुछ आता है, रोटी नहीं आता बस। जो रोटी बेलना होता है ना <laughs> वो वाला काम नहीं हो पाता कि वो मैं बेलूँ, बट अ, खाना बनाने में मतलब सब कुछ आता है, वेज, नॉन-वेज, दाल, सब्जी, सब कुछ, पनीर।
अच्छा। <laughs> तो मान लो आपका कोई चहेता आपके घर आए, तो आप उसको क्या एक डिश बना के देंगे?
अब डिपेंड करता है कि वो खाना क्या चाहता है, उसको क्या पसंद है।
अच्छा।
बना तो मैं सब कुछ सकता हूँ।
सभी अच्छा बनाते हैं आप।
सभी कुछ अच्छा बनाता हूँ, बच्चों को भी अच्छा बनाता हूँ।
<laughs> आपकी 3 अ, बुरी आदतें।
चिल्लाना मतलब कभी-कभी मुझे लगता है कि ये गलत है।
अच्छा।
मतलब मैं शॉर्ट टेम्पर्ड हूँ, मैं बहुत ज़्यादा सीरियस ले लेता हूँ किसी चीज़ को।
हुँ।
जैसे अचानक से किसी चीज़ पे शायद अ, कोई और टीचर हो तो बहुत नॉर्मल सा बिहेव करे, लेकिन मैं चिल्ला देता हूँ।
जैसे कि कुछ हुआ हो ऐसा क्लास हाँ।
जैसे कोई स्पैम कर रहा है बच्चा, अब बच्चे स्पैम कर रहा है तो कुछ मज़े के लिए भी कर रहा है, मैं भी करता हूँ स्पैम। जैसे कोई क्लास चल रही है तो कभी-कभी मतलब ऐसा हमेशा नहीं, जैसे कोई टीचर पढ़ा रहा है, मतलब नोन फ्रेंड्स जैसा, जैसे पंकज पढ़ा रहा है या कोई पढ़ा रहा है तो जाके कुछ भी लिखना और खा के नहीं आए क्या आज, मतलब कुछ भी <laughs> तुम्हें तो कुछ नहीं आता, ढंग से पढ़ाओ, आज एनर्जी नहीं लग रही, तो ऐसे बच्चे भी करते हैं।
हाँ। अच्छा। हाँ, समझ गया। <laughs> अच्छा।
तो वो जब मैं टीचर होता हूँ, पढ़ा रहा होता हूँ, तो मुझे बहुत गुस्सा आता है।
हाँ।
या फिर कोई बच्चा छोटी गलती कर दे, शायद बच्चे के लिए वो लगता है कि यार कोई बात नहीं, मैंने प्लस की जगह पे माइनस कर दिया, लेकिन मैं उसको बहुत सीरियसली ले लेता हूँ।
हम्म। हुँ। हाँ।
शायद मुझे इतना नहीं लेना चाहिए, बट ये मैं ले लेता हूँ और मैं चिल्ला देता हूँ ऑनलाइन में भी। ये मुझे लगता है थोड़ा गलत है। दूसरी गलत आदत है कि मैं बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इंट्रोवर्ट हूँ, मतलब मैं फैमिली में भी सबसे बहुत खुल के बात नहीं कर पाता हूँ।
सर, ये एक ना बड़ी अच्छी बात आपने बोली, मैं रिलेट करता हूँ इससे। लोगों को लगता है कि हम लोग पढ़ा रहे हैं, मैं ऐसे हँसी-मज़ाक कर रहे हैं, इतने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, हमने यूट्यूब पे इतना प्यार गेन कर लिया है, तो हम सबके साथ ही ऐसे होंगे।
हम्म, हम्म।
बट ऐसा नहीं है सर, मैं अपनी फैमिली में जब होता हूँ, तो अगर 50 लोग होंगे ना, तो मैं कोने पे बैठा रहता हूँ।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ, वो अ, ये अलग कैरेक्टर, और वो कैरेक्टर जो आपका है वो बच्चा गेस नहीं कर सकता टीचिंग देख के।
हाँ।
टीचिंग देख के नहीं हो सकता है कि कुछ लोग होते हैं जो बहुत एक्सट्रोवर्ट होंगे, पढ़ाने के साथ-साथ वो एक्सट्रोवर्ट लाइफ में भी होंगे, लेकिन अ, मेरा आपका भी बता रहा हूँ, मतलब फैमिली वैमिली में किसी से इतनी ज़्यादा बात ही नहीं होती।
बिल्कुल सही बात है सर। हुँ। हुँ। बिल्कुल होंगे। हम्म। बिल्कुल सर।
तो ये मुझे लगता है थोड़ा गलत है। मतलब मैं अपने भाई से भी या अपनी बहन से, मम्मी से मतलब डेली बेसिस पे या 3-4 दिन में ऐसे कॉल करके हाल समाचार पूछना, ये मेरे से मतलब नहीं हो पाता। ये काम मेरी वाइफ ही करती है।
<laughs> चलो बढ़िया है।
वो मतलब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके पास है।
<laughs>
तो दूसरा ये है मतलब अ, किसी चीज़ों को ज़्यादा टीचिंग में मैं मेथड टीचिंग में चला जाता हूँ बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से मैं रिएक्ट कर देता हूँ। एक तो बुरी आदत ये है। दूसरा है मैं बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट हूँ, फैमिली वालों से बात नहीं हो पाती। तीसरी बुरी आदत तो सारी छोड़ दी।
अच्छा छोड़ दी।
हाँ।
<laughs> ठीक है। सर अब आपको ये बड़ा इंटरेस्टिंग है सर, आपको अपने बारे में 3 बातें बतानी है जिसमें 2 सच होंगे और 1 झूठ, और बच्चे कमेंट सेक्शन पे या जो भी ऑडियंस होगी वो कमेंट सेक्शन पे गेस करेगी कि इसमें झूठ कौन सा है।
हुँ। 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 मैं सवाल को थोड़ा-सा आसानी बना देता हूँ बच्चों के लिए।
<laughs>
अ, मैं बिहार से हूँ।
अरे सर।
<laughs> और अ, मैं फिज़िक्स पढ़ाता हूँ और मेरे पास ऑडी है।
ठीक है। <laughs> सर ये ये देखो कितने अच्छे टीचर की पहचान है, ये मुश्किल क्वेश्चन बच्चों के लिए आसान बना दिया उन्होंने।
<laughs> अब बच्चे झूठ इसमें बहुत आसानी से गेस कर सकते हैं।
<laughs> सर ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, आपको फिजिक्स की कोई भी टर्म देनी है इन लोगों को जिनका मैं नाम ले रहा हूँ, आपके फादर।
ये तो मुश्किल सवाल है यार।
यस।
थोड़ा-सा हाँ, आप ही बताओ थोड़ा-सा।
<laughs> जैसे मैं मतलब कि मान लो मुझे अपनी वाइफ को कोई नंबर देना है तो मैं उसको कॉम्प्लेक्स नंबर दे दूंगा, या फिर मैं उसको साइन थीटा का ग्राफ दे दूंगा जिसका मूड ऊपर जाता है नीचे जाता है कभी। ऐसा कोई भी एक टर्म अपने फादर को अगर आपको देना हो।
अच्छा, अच्छा। फादर को ऐसे टर्म्स में अगर
जैसे मैं अपने फादर को अगर देता तो मैं देता एम्पलीफायर, जो मेरे मतलब मूड को एम्पलीफाई कर देते थे, मेरे एनर्जी को एम्पलीफाई कर देते थे, ऐसा कुछ।
हुँ। मेरे फादर जैसे कुछ यंग टाइप है एकदम।
अच्छा।
जैसे मैं अगर अ, वो मेरे बगल में बैठे हो तो शायद मुझे बच्चे बोलेंगे कि आपके बड़े भाई जैसे लग रहे हैं।
हम्म।
उनकी शादी बहुत जल्दी हो गई थी।
अच्छा।
हाँ, और वो काफ़ी मेंटेन रखते हैं अपने आप को, मतलब फिज़िक्स में टर्म नहीं मिलेगा ऐसा, बायोलॉजी में ढूंढना पड़ेगा। काफ़ी मेंटेन रखते हैं अपने आप को।
सर इसको फोर्स्ड ऑसिलेशन बोल सकते हैं।
हाँ, फोर्स्ड ऑसिलेशन, अच्छा।
फोर्स्ड ऑसिलेशन जिसने अपने एम्पलीट्यूड को मेंटेन रखा।
एम्पलीट्यूड को वाह यार, तभी तो आपको आशु सर कहते हैं यार।
हाँ। अरे सर।
<laughs> बिल्कुल सही बात है। हाँ, मतलब उन्होंने काफ़ी मतलब अपने आप को मेंटेन किया है, काफ़ी यंग दिखते हैं।
ठीक है। हम्म। सर तो आप अपनी वाइफ को क्या टर्म देना चाहेंगे?
फिजिक्स के टर्म्स में उसको हम साइन कर्व बोल सकते हैं। साइन कर्व में जो फ्लक्चुएशन होता है, या फिर साइन कर्व भी नहीं, मतलब वो एक रैंडम कर्व है, <laughs> मतलब उसका कोई पैटर्न भी गेस नहीं कर सकते।
<laughs> हाँ। <laughs> कुछ बिल्कुल सर।
साइन कर्व का तो पैटर्न आप गेस भी कर सकते हो, मतलब वो रैंडम कर्व है जिसका प्रेडिक्शन पॉसिबल ही नहीं है।
बहुत बढ़िया सर। सर अपने एनिमीज के लिए या हेटर्स के लिए कुछ?
उसके लिए तो रेसिस्टेंस।
सर अ, एक ऐसा टॉपिक फिजिक्स का जो आपको पढ़ाना सबसे चैलेंजिंग लगता है।
हम्म। फिजिक्स का ऐसे बहुत सारे टॉपिक है। मतलब स्टार्टिंग के फेज में अगर मैं बोलूँ तो मुझे एसी पढ़ाने में बहुत दिक्कत आती थी स्टार्टिंग के फेज में, क्योंकि एसी में बहुत सारे वो होते हैं ना ग्राफ व्राफ और फेजर डायग्राम।
अच्छा। सर मैंने उसकी एक वीडियो देखी है आपकी सर, मैंने उसकी एक वीडियो देखी।
हाँ, एसी वाले वीडियो देखे, अब आसान हो गया पढ़ाना।
सर मैंने वो वीडियो देखी है आपकी सर। और सर मैं आपको बताता हूँ, मेरा पेड बैच चल रहा था।
<laughs> वो डांस करते हो। हाँ हाँ।
सर मैं ना मैं हमेशा से कभी भी ऐसा नहीं बोलता कि जैसे कि मेरे कमेंट सेक्शन में कितनी बार अलग सर के बारे में बातें की हैं, और मैं हमेशा उनको बोलता हूँ ये बदतमीजी नहीं, क्योंकि सर हर टीचर की एक रिस्पेक्ट है।
जी सर। हम्म हम्म। हाँ। हाँ हाँ।
सर मैंने अपनी क्लास के अंदर एक टॉपिक पढ़ा रहा था रेजोनेंस का, तो उसमें ना मैंने अपने हाथ में स्लाइड चेंजर रखा और मैंने उसको ऐसे ऐसे किया, ठीक है ना, एक कंसेप्ट समझा रहा था।
हम्म। हम्म।
तो सर मेरे पेड बैच में पता है बच्चों ने क्या लिखा कि ये एमआर सर का सिग्नेचर स्टेप है, और मैंने वहां पे उनको अप्रिशिएट किया। मैंने कहा अरे वाह यार, तुम यानी कि तुम अच्छी वीडियोस भी देख रहे हो यूट्यूब पे, बेकार चीज़, क्योंकि सर की एक वीडियो बहुत वायरल है, आप बच्चों ने देखी होगी, जहाँ पे सर ने एसी के सारे ग्राफ, कैपेसिटर, एल, मतलब सारे ग्राफ अपने फेज डायग्राम अपने हाथ से दिखा दिया था।
<laughs> सारा का फेज डायग्राम अपन बता रहे थे, फेज डायग्राम। कोई अगर अननोन बच्चा देखे तो बोलेगा मास्टर नौटंकी कर रहा है, कोई दूसरा बच्चा देखे, लेकिन अगर कोई पढ़ने वाला बच्चा देखे तो वो समझ जाएगा कि हाँ यार वो एसी के जितने भी सर्किट होते हैं सबका फेजर डायग्राम बता दिया और सारे फेजर से ही सवाल होते हैं।
हाँ बिल्कुल सर। हम्म। बिल्कुल एग्जैक्ट, बिल्कुल सर।
तो मुझे सबसे मुश्किल लगता था सर स्टार्टिंग में एसी, और अभी मुश्किल लगता है मैं कहूँ तो वेव, वेव थोड़ा विजुअलाइज कराना मुश्किल लगता है, वेव ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स या मैकेनिकल वेव, थोड़ा सा विजुअलाइज करना वेव वाली सेक्शन थोड़ा सा टफ रहता है।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है, ठीक है सर। अब एक सेशन कर रहे हैं हम लोग येस और नो वाला। जो भी मैं आपसे सवाल पूछूंगा आपको कैमरा में उसका आंसर येस और नो में देना है। क्या कभी आपने अपनी वाइफ के साथ कोई प्रैंक किया है?
यस।
कुछ बताना चाहें उसके बारे में?
प्रैंक मतलब थोड़ा सा कभी उसे अचानक से कोई चीज झूठ बोल दो तो घबरा जाती है, बस ऐसा ही, कुछ खास नहीं।
ठीक है, ठीक है। क्या कभी आपको किसी ने पोच करने के लिए ऑफर दिए हैं पीडब्ल्यू से? ठीक है सर।
काफी बार।
<laughs> सर आप बताना चाहेंगे कुछ इसके बारे में?
नहीं नहीं, काफी बार, मतलब स्टार्टिंग से ही ऐसा रहा है, मतलब पूछते हैं कि आ जाओ, ऐसा करते हैं, ऐसा कर लेंगे, या फिर भी अभी रिसेंटली भी मैं उस कंट्रोवर्सी से रिलेट नहीं कर रहा, उसके बाद भी कई लोग कहते हैं कि आप आ, ऐसा करते हैं, ऐसा शुरू करते हैं, ये कर लेते हैं, लेकिन अल्टीमेटली मैं एक चीज ऑनेस्टली बता देता हूँ, चाहे मुझे इसका फायदा हो या नुकसान हो पता नहीं, मैं बहुत अच्छा लीडर नहीं हूँ, मुझे ऐसा लगता है।
बिल्कुल सर। हम्म।
मैं बहुत अच्छा टीचर बन सकता हूँ, पढ़ा लेता हूँ, मतलब अच्छा टीचर बन लेता हूँ, बहुत अच्छा बोलना गलत है, बट मैं बहुत अच्छा लीडर नहीं हूँ।
बहुत बढ़िया सर। नहीं सर, आप बहुत हम्म।
मतलब मुझे बहुत लोगों से काम कराना या बहुत लोगों को कुछ प्रॉमिस करना, ये सब चीजें मुझे नहीं आता है, तो ये एक ड्रॉबैक है।
ये क्वेश्चन नहीं है, मतलब क्या रीजन है ऐसा कि पीडब्ल्यू आप नहीं छोड़ के गए उनके ऑफर्स के बावजूद भी?
क्योंकि अल्टीमेटली मुझे लगता है कि बच्चों को पढ़ाना है और बच्चे यहाँ से ज़्यादा कनेक्ट हो पा रहे हैं मेरे से।
बहुत बढ़िया सर।
और दूसरी बात है कि जो एक इकोनॉमिकल रिक्वायरमेंट होती है लाइफ में, वो कितना आपके लिए ज़रूरी है ये भी देखना पड़ता है, मतलब कितनी प्रायोरिटी।
हम्म।
हालांकि पैसा बहुत ज़रूरी है लाइफ में, पैसे के लिए ही हम इतना मेहनत करते हैं, लेकिन कई बार मेहनत करते करते ना आपको मजा आने लगता है, तो आपको पैसा वो सेकेंडरी चीज दिखता है, प्राइमरी आपको दिखता है कि आपका ये काम है और इस काम के लिए बच्चे आपको रिस्पेक्ट कर रहे हैं, फिर आपको उसमें इनोवेशन, उसमें मेहनत।
बिल्कुल सर। हम्म।
जैसे कई बार ऐसा होता है जो बहुत लोग कहते हैं कि कितने दिन पढ़ाओगे,
हम्म।
मतलब ऐसा आता है सर। और मैं तो कहता हूँ ऑनलाइन वाले टीचर की लाइफ और बहुत कम होती है। ऑफलाइन में तो आप 10 साल 15 साल पढ़ाते रहते हो सेम पेस पे, लेकिन ऑनलाइन का फेज बड़ा स्ट्रगलिंग होता है।
बिल्कुल।
ऑनलाइन टीचर भी वो पढ़ाने से ज़्यादा वो फिर देखता है व्यूज, कमेंट और ये सब सारी चीज़ें, कहाँ वो ट्रोल हो रहा है, कौन उसकी वीडियो लीक कर दी और क्या वो उस पर बातें कर रहा है, कमेंट कर रहा है, गंदे गंदे कमेंट आते हैं, गाली पड़ती है, बच्चे कभी पसंद करते हैं कभी नहीं करते हैं, तो ये थोड़ा पेनफुल रहता है।
हम्म। हम्म।
तो मतलब वही है कि आपको कितना जरूरी है फाइनेंशियल, आप कितना पैसा कमाना चाहते हो, तो पैसे की तो कोई लिमिट है नहीं वैसे, पैसे की तो कोई लिमिट है नहीं।
नहीं है सर।
और दूसरी बात है कि आप कब तक पढ़ाओगे वाला सवाल एक आता है कि कुछ करने लग जाओ, जैसे मैनेजमेंट में चले जाओ, कब तक पढ़ाओगे।
हम्म।
मतलब मैंने अपनी आंखों में नाम नहीं लूंगा, जिन्होंने बोला कि यार मैं कब तक पढ़ा लूँगा या कोई भी कब तक पढ़ाएगा, इससे अच्छा है कि कोई मैनेजमेंट के काम में चले जाओ।
हम्म। हाँ।
और लोग प्रीफर करते हैं जो ये सोचते हैं कि यार छोड़ो यार पढ़ाना, वैसे ही बहुत कंपटीशन है, मैनेजमेंट का काम करते हैं, ठीक है।
हुँ। बिल्कुल सर, समझ गया।
और तो उसमें मैं एक सोचता हूँ कि यार ऐसा तो नहीं है, मतलब मेरे लाइफ, मेरे दिमाग में ऐसा नहीं आया। मतलब वॉल्टर लेविन साहब आज भी पढ़ा रहे हैं, मतलब 55 साल का उम्र हो गया और रिटायर्ड हो गए।
हुँ।
अच्छा, उनको बोलते हुए उनके ऐसे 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 वाइब्रेट होता है बॉडी, मतलब इतनी ओल्ड एज हो गया वो, लेकिन अभी भी वो कंसेप्ट सिखाते हैं यूट्यूब पे आके।
हुँ। मतलब मेरे तो आइडल ही वही हैं, हाँ।
हाँ, मतलब वॉल्टर लेविन साहब मतलब गजब इंसान है, मतलब पूरा खो जाते हैं टीचिंग में।
हुँ।
तो ऐसा ही कुछ है कि मतलब टीचिंग में होना मेरे लिए शायद बहुत ज्यादा जरूरी है। पता नहीं मैं भी कब तक पढ़ाऊंगा, बच्चे कब तक पसंद करेंगे, क्योंकि बच्चे का भी मूड बहुत स्विंग करता है।
हुँ।
बच्चा भी बहुत नए नए, जैसे बहुत सारे नए टीचर आएंगे वो
और सर आपका ना स्टाइल एक ऐसा है मतलब कि बच्चा आपके लेक्चर देख के अब सर हुँ हाँ।
स्टाइल के मतलब क्या इंटेंट है, बस पढ़ाने में घुस जाते हैं। अच्छा, बच्चे के लिए बहुत बोरिंग होगा कि मतलब आप ये सोचो कि अगर मैं कोई ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करूं या आप करो, ऑनेस्टली आप कोई, कोई भी ऑनलाइन कोर्स आप ज्वाइन करते हो, आप एक घंटे ऑनलाइन वीडियो लेक्चर नहीं देख सकते।
बिल्कुल नहीं सर, बिल
आपको लगेगा कि यार बहुत बोरिंग हो रहा है, क्या ऑनलाइन मतलब कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ या बहुत सारी चीजें हैं।
हुँ। बिल्कुल।
लेकिन आज आप पढ़ाने जाते हो, 40-45 हजार बच्चा आपको लाइव देख रहा था, वो जो भी टेंथ वाला वीडियोस था उसमें 45 हजार बच्चे लाइव पढ़ाया आपने, और हम भी जब पढ़ाते हैं तो 18-18 घंटा पढ़ा रहा है।
जी, साइंस में। हुँ, हुँ। बिल्कुल सर, हुँ।
अब 18 घंटा बच्चा पढ़ रहा है, ऐसा नहीं है बच्चा मतलब 30,000 बच्चा से शुरू किया था मैंने पढ़ाना ये अभी, और 18,000 बच्चा 8 घंटे बाद भी पढ़ रहा था, 8-9 घंटे बाद भी 18,000 बच्चा पढ़ रहा है।
पढ़ रहा है सर। हाँ। बहुत बढ़िया।
मतलब 18,000 बच्चा कैसे, वो भी फिजिक्स कैसे कनेक्ट करके पढ़ रहा है।
हुँ। सही बात है।
तो वही है यार कि मतलब टीचर जब तक अपने टीचिंग को एंजॉय नहीं करेगा तब तक बच्चा उसके टीचिंग को एंजॉय नहीं कर सकता है।
एग्ज़ैक्टली सर, बिल्कुल सही।
आपको खुद उसमें एंजॉय करना पड़ेगा, खुद डूबना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजें ज्यादा मायने रखती है पैसे से।
हुँ।
पैसे से मतलब पैसा जरूरी है, चाहिए, और शायद उतना पैसा पीडब्ल्यू वाले भी देते हैं। तो <laughs> तो अच्छा है।
बिल्कुल देते होंगे सर। ठीक है सर। सर क्या आपको लगता है केमिस्ट्री इलॉजिकल है?
केमिस्ट्री देखो सर, मैंने पहले ही बोला मैंने पढ़ा ही नहीं है ज्यादा, तो केमिस्ट्री का मुझे कुछ भी नहीं आता। मतलब अगर कोई बोले कि थोड़ा टॉपिक बता दो केमिस्ट्री का, तो मैंने ज्यादा नहीं बता सकता। लेकिन अ, दो फेज है जो केमिस्ट्री पढ़ाते हैं वो कहते हैं नहीं बहुत लॉजिकल है, इनऑर्गेनिक के सारे कंसेप्ट हैं, और जो बच्चे होते हैं बोलते हैं नहीं नहीं इनऑर्गेनिक का तो कोई कंसेप्ट ही नहीं है। तो यही है, अपना अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस है।
ठीक है। आपका दोनों में क्या है? आप आप बीच में भी रख सकते हैं।
अ, <laughs> नहीं मतलब ये थोड़ा सा वो वाली बात है, रेफरेंस पे डिपेंड करता है चीजें।
ठीक। ठीक है, ठीक है। सर क्या आप अंधविश्वास पे विश्वास करते हैं कि बिल्ली रास्ता काट गई या ये सब हो गया?
नहीं।
नहीं करते, ठीक है। क्या कभी आप स्टूडियो में सोए हैं?
हाँ, स्टूडियो में ही सोता हूँ मैं ऐसे।
अच्छा।
हाँ, जैसे मेरा मतलब जो घर पे स्टूडियो है उसके नीचे ही बेड लगा हुआ है।
अच्छा।
हाँ, तो तो मैं वहीं सो जाता हूँ।
<laughs>
जैसे 2 बजे क्लास है तो मैं उठता ही हूँ कई बार 1:55 पे।
ठीक है।
1:55 में उठा हल- और उठते से ही सबसे पहले बोर्ड ऑन किया, सामने कंप्यूटर ऑन किया, मुंह हाथ धोया और आ गया।
हाँ, सेम। सेम सर, सेम। <laughs> तो बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं हम में सर। सर आपने कभी कोई ऐसी मूवी देखी हो फिज़िक्स जिसने फिज़िक्स का मज़ाक उड़ाया हो या फिज़िक्स हाँ, हाँ, मैं वही पूछना चाह <laughs>
<laughs> नहीं, फिजिक्स के तो हर साउथ की मूवी में मजाक उड़ता है। <laughs> तो हर भोजपुरी मूवी में और साउथ की मूवी में फिजिक्स का ही मजाक उड़ता है। <laughs>
आपका मतलब क्या या आप एंटरटेनमेंट के लिए देख लेते हैं या बात हुँ।
नहीं, पहले देख लेता था। जैसे पहले क्या है कि आप भी धीरे-धीरे मैच्योर होते हो, आपको भी चीजें पहले फैसिनेट जो करती है शायद बाद में नहीं करती होंगी।
हुँ। बिल्कुल, <chuckles> बिल्कुल।
तो पहले ऐसा था कि अ, देख लेते थे मूवी वैसा और मज़ा भी आता था।
हुँ, हुँ।
लेकिन अब थोड़ा अजीब लगता है जब सेंस ना हो, कोई कहानी ना हो।
बिल्कुल सर। हाँ।
जैसे एक मूवी मैंने रिसेंटली बहुत दिनों बाद अभी देखी थी सर, वो साउथ की मूवी है, धनुष करके जो है ना वो वो हाँ, हाँ, वो बहुत अच्छी मूवी थी, टीचर के लाइफ पे बेस्ड है।
सर अच्छा, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो स्टार्टिंग में मैंने देखा तो टीचिंग विचिंग था तो मुझे थोड़ा इंटरेस्ट आया।
अच्छा, ठीक है।
फिर मैं देखने लग गया तो बहुत अच्छा मूवी था, मतलब बहुत सही कनेक्ट कर रहा था चीज़ों को।
हुँ। ठीक है। तो सर अब हम कुछ आपके यूट्यूब की वीडियोज़ के कुछ कमेंट्स लेके आए हैं। कुछ में आपको बताना पड़ेगा कि ये क्या है और कुछ में वो दिख ही जाएगा कि क्या है, ठीक है ना?
अच्छा ठीक।
सर पहला कमेंट है कि सर के पास ऑडी A3 है।
ये तो मतलब ये तो सवाल भी हमने बच्चों को दिए जवाब देने के लिए, तो इसमें तो मैं ही क्या ही बोलूँ।
<laughs> सर ये है कि नहीं आपके पास?
नहीं सर, नहीं है, नहीं है, नहीं।
अच्छा, ठीक है। Rajwant sir is king of physics and MR sir is boss of physics.
देखो सर, यही सारी चीज़ें तो है मतलब ऐसे कमेंट बच्चे करते रहते हैं, बहुत तारीफ़ करते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं और कोई भोला-भाला मास्टर इन चक्करों में जब पड़ जाता है तो बहुत पेन लेता है।
हाँ।
मतलब सच में बताऊँ मतलब ऑनलाइन अगर आप टीचिंग शुरू कर रहे हैं या पढ़ा रहे हैं तो बच्चे के कमेंट्स को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेना है।
हम्म।
बच्चा आपको गाली देगा, क्योंकि बच्चा गाली इसलिए नहीं देगा कि आपको आप टीचिंग पसंद नहीं उसको, या आपसे आपसे पढ़ने के बाद उसके सवाल नहीं हो रहे।
नहीं लेना।
बच्चा गाली इसलिए भी दे सकता है कि आपका शकल पसंद नहीं है। बच्चा इसलिए भी गाली दे सकता है कि आपके बोलने का तरीका पसंद नहीं है। बच्चा इसलिए गाली दे सकता है क्योंकि आज घर में वो लात खाया है।
हुँ।
अच्छा घर में घर में वो पिटा है, घर में वो पिटा है, ठीक है, उसके आज उसका ब्रेकअप हुआ है, ठीक है, तो वो किसी को तो सुनाएगा।
या ये हाँ। हाँ।
अब वो किसको सुनाए? अब ऑफलाइन में अपने घर वालों को सुना नहीं सकता, दोस्त उसका इतना फ्री नहीं है कि उससे बैठ के उसकी कहानी सुनेगा, तो वो क्या करेगा?
सही बात है।
अब अपने टीचर को गाली देगा। वो आज उसकी मान लीजिए क्लास है, आज ही उसका ब्रेकअप हुआ है, तो क्लास में आके क्या करेगा?
हुँ। <laughs> पर ये पर ये सर ये क ये कम
वो फटाफट कब, तो ये सारी चीजें जो बच्चा कैसे ही है कमेंट करता रहता है।
पर ये तो अच्छा कमेंट है सर।
हाँ, तो मैं यही कह रहा हूँ ना, कभी अप्रिशिएट भी करेगा, उसको भी सीरियसली नहीं लेना ना एक्चुअल में।
अच्छा। ठीक है, ठीक है।
अच्छा, कई बार बच्चा आपकी तारीफ कर रहा है, कई बार क्या होता है जो नए टीचर होते हैं तो बच्चे के थोड़े से तारीफ से वो उनको लगता है कि मैं ही हूँ जो हूँ, कई बार ये भी थॉट आते हैं।
हाँ, हाँ। हुँ।
तो बहुत अच्छे कमेंट से बहुत ज्यादा आपको एक्साइट भी नहीं होना और बहुत क्रिटिसाइजिंग कमेंट्स, जैसे स्टार्टिंग में मैं ट्रोल हुआ था कई बार छोटी-छोटी चीज़ों को लेके, जैसे मैंने डांट दिया था इस पे 2-3 साल पहले की वीडियोज़ है, तो उस पे कई लोगों ने मतलब रिएक्ट किया कि ये कैसा पागल आदमी है, ये बोल रहा है, तो मुझे बहुत फर्क पड़ा, मतलब शायद 2 दिन तक मैं सोया नहीं और मैं बहुत परेशान रहा।
सही बात सर। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। अच्छा।
हाँ जी, मतलब जब क्रिटिसाइज हुआ पहली बार, जब ट्रोल किया गया मुझे, तो 2-3 दिन तक मैं सोया नहीं, बहुत परेशान रहा, क्या चल रहा है ये वीडियो तो सब लोग दे, और वो इतना वायरल हो गया था कि सब लोग ही देख चुके थे, मतलब मेरे फ्रेंड्स, मेरे घर वाले, तो वो भी देख के थोड़ा ऑकवर्ड फील कर रहे थे कि ये क्या तरीका है, ये तो बहुत गलत है।
ठीक है। हम्म।
तो ये जब हुआ तो मैं बहुत परेशान हुआ।
हाँ, हाँ।
लेकिन अब क्या है, कुछ अब इन दिनों में मैं थोड़ा ट्रोल हुआ कभी किसी चीज को लेके, तो मैं आराम से सो जाता हूँ, वीडियो देख लिया है ठीक है, ये सब चलता रहेगा अब, मतलब ऐसा है।
हाँ। हुँ।
लेकिन कई इमोशनल हो जाते, सब लोग इमोशनल होते हैं, हम भी इमोशनल थे कभी। तो आपको एक चीज ध्यान रखना है कि बहुत क्रिटिसाइज अब हो रहा हो तो ये भी परमानेंट नहीं है, ये भी निकल जाएगा।
ठीक बात है सर।
और बहुत बच्चा तारीफ कर रहा है उसको भी बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लेना।
हुँ।
सर इससे मुझे एक बात याद आई है कि एक अ, कश्मीर सर उस वीडियो में मैंने कमेंट भी किया था जाके अपने अकाउंट से कि एक कश्मीरी टीचर हैं, जो आपकी वीडियो के ऊपर तो मैंने उसकी वीडियो में नीचे कमेंट किया कि भाई तेरी एक भी बात में लॉजिक नहीं है।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ जी, हाँ जी, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, आपने किया था। हाँ, हाँ, हाँ।
क्योंकि उनका एक कहन हाँ, उनका ये कहना था सर कितनी घटिया बात है उन्होंने कहना कि ये वाला क्वेश्चन मैं ऐसे सॉल्व करवा देता हूँ, लेकिन सर ने लंबे मेथड से कराया।
फ्रस्ट्रेशन है बस। हाँ।
सर कितनी बार क्लास के अंदर ऐसा होता है कि हम एक क्वेश्चन को बहुत लंबे मेथड से सॉल्व कराते हैं, हमारा बच्चा बोलता है कि सर इसको ऐसे भी तो कर सकते हैं।
हाँ, कई बार, कई बार नहीं, हम मैंने तो स्टार्टिंग में ही अ, ये चीज़ एक्सेप्ट किया है कि बच्चे सिखा के गए हैं कई चीज़ और आज हम बताते हैं और अब हर बात पे तो नहीं बोल सकते यार बच्चे से मैंने सीखा था, कितना अच्छा लग खराब लगेगा, ये हम नहीं बोल सकते।
बिल्कुल सर। हाँ। हाँ, सही सही
लेकिन ईमानदारी से मैं बताऊँ तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मेथड बच्चों ने ही सिखाए हैं, बच्चों ने ही सिखाए हैं।
सही। बिल्कुल। बिल्कुल सर, एग्ज़ैक्टली।
तो ये एक होता है मतलब ऐसा था, मैंने वीडियो देखा था वो, उनका लॉजिक ये था, काउंटर उनका जो ये था थॉट कि आप एमआर स्टार का नाम देते हो किसी दूसरे के थ्योरी में, मतलब ऐसा था, मतलब बात और कुछ 3-4 वीडियोस उन्होंने बैक टू बैक डाली, 3-4 वीडियोस बैक टू बैक डाली थी।
हुँ। अच्छा ये वाली ये 2 अलग वीडियो हैं क्या? अच्छा, ठीक है, ठीक है।
तो मैंने देखो, मैंने भी कमेंट किया था वहां पे जाके कि ठीक है भाई, जैसे किसी को क्रिटिसाइज करना बहुत आसान है, किसी के बारे में बुरा बोलना, और ये फेमस होने का तरीका है, सिर्फ फेमस होने का तरीका है।
हुँ। बिल्कुल सर।
आज तक तुम्हारे वीडियोस में किसी में व्यू नहीं आए, ये डाल के व्यूज मिलेंगे तो इसमें 30-40 हजार व्यूज आ रहे हैं, तो ये तो ऑब्वियस सी बात है।
हाँ, उन्हीं उन्हीं पे व्यूज़ हैं सर। <laughs>
तो कह रहे हैं कि नहीं, कोई किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर सकता।
बिल्कुल सर।
हम ही कर सकता भाई, पूरी पॉलिटिक्स इसी पे चलती है।
अ, <laughs> बढ़िया।
<laughs> पूरा भारत का संविधान है, मतलब वही उस पे चल रहा है, पॉलिटिक्स इसी पे चल रहा है, तो कर ही सकता है क्रिटिसाइज।
बिल्कुल सर। सही बात है सर। हुँ।
और दूसरी बात यह है कि बात को समझने की कोशिश करो, मैं किसी के थ्योरी का नाम नहीं दे रहा भाई, बोले कि एस सी वर्मा का कंसेप्ट आप उसका नाम दे रहे हो, मैं किसी के नाम नहीं दे रहा, मैं तो बस बता रहा हूँ कि ये एक सोचने का तरीका है और मैं उसको बोल रहा हूँ।
<chuckles> हाँ। हुँ।
और उन्होंने ये भी अ, बोला था कि आप भी तो ऐसा करते हो कि बगल में कोई मेथड लगा देते हो, कहते हो कि देखो इतना लंबा है और आप जल्दी से कर रहे हो। हम कि मैं <laughs> मेथड अगर लगाता हूँ तो मैं किसी का नाम थोड़ी ना लेता कि मैं इस किताब को क्रिटिसाइज थोड़ी ना करता हूँ।
हाँ। <chuckles> बिल्कुल सर।
जैसे मान लो कि एक सवाल है, अब सवाल के 3 तरीके सॉल्व करने के, एक तरीका मैं दिखा रहा हूँ कि देखो इसमें लंबा किया हुआ है और मैं आसानी से कर रहा हूँ, तो लंबा कहाँ किया हुआ है ये मैं थोड़ी ना बता रहा हूँ, वो लंबा किसी भी किताब में हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, लेकिन मैं तो बस आसान तरीके से बता रहा हूँ।
हुँ। हाँ। हुँ। हुँ। सर मज़दूरी से दूरी एमआर स्टार है बहुत ज़रूरी।
स्टार है बहुत जरूरी, ये वही तरीका सॉल्व करने का।
सर ये क्या है मतलब? अच्छा।
तुम मतलब जो मजदूरी करते हैं, मैंने एक गाना भी है शायद अ, यूट्यूब पे भी टी सीरीज पे वो जो गाना है उस पे जाके मतलब स्पैम में बच्चों ने मेरा ही नाम लिखा हुआ है।
अच्छा।
मैं मतलब सब सवाल पढ़ाते करते करते बहुत लंबा जब सवाल हो जाता है तो मैं एक गाना गुनगुनाता हूँ क्लास में, वैसे बहुत खराब गाता हूँ, मैंने कभी नहीं गाया बच्चों के लिए।
<chuckles> अच्छा। <chuckles> नहीं, नहीं सर आप प्लीज़।
आ, तो वो है, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, तो तन्हाई दूर करते थे गुना भाग करके।
हाँ। <laughs> हुँ, बहुत बढ़िया।
<laughs> तो हाँ, हाँ, वही, वही गाना लगाते हैं।
सर बच्चे आपको स्टोरी पे टैग करके गाना लगाते हैं। हाँ। <chuckles>
तो वो वाला गाना मैं मतलब बहुत ज़्यादा जब लेंथी कैलकुलेशन हो जाता है तो बच्चा वैसे भी थोड़ा-सा कनेक्शन लूज करता है, तो उसके इंटरेस्ट के लिए ऐसे ही मैं गाना गा देता हूँ, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के।
<chuckles> हाँ। बहुत बढ़िया सर। <laughs>
<laughs> तो उसमें क्या है कि वो कुछ और है ना, मैंने जोड़ दिया कि तन्हाई दूर करते थे गुना भाग करके।
<chuckles> अच्छा गुना भाग करके, ठीक है।
<laughs>
सर ये कोई वीडियो है आपकी जिसमें नीचे आया है Rajwant sir wants to know your location.
हाँ।
Sir ये मैं समझा नहीं था क्या है?
अच्छा, अच्छा।
ये कुछ नहीं जैसे अ, राजवंत सर और मैम अच्छे फ्रेंड्स हैं।
हुँ। अच्छा।
तो वो वीडियोज़ में देखते रहते हैं मतलब कई वीडियोज़ में साथ-साथ में।
ठीक है, तो आप
तो एक बार अ, मैम पढ़ा रही थी, अभी रिसेंटली वीडियो है ये, मैम पढ़ा रही थी और अ, मैंने नॉक कर दिया अचानक से क्योंकि वो सेम बैच था जिसमें मैं भी पढ़ा रहा हूँ।
अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक।
तो मैं एक अनाउंसमेंट करना था मुझे कि मैं आज क्लास नहीं लूँगा, मेरी वो 18 घंटे वाली क्लास चल रही थी।
ठीक है।
तो मैंने बोला आज मैं क्लास नहीं लूँगा, मैं अचानक से घुस गया तो मैम डर गई।
ठीक है। ठीक है। अच्छा।
हाँ, तो <laughs> बच्चे तो ऐसे लिख रहे हैं कि वो
अच्छा, अच्छा, अच्छा। ठीक है, बहुत बढ़िया। For a while sir was looking like Shakuni. ये सर आपका हेयर कट नहीं सर अभी तो सर
हाँ, मतलब बाल वैसे भी कम हो गए मेरे, बाल नहीं, नहीं सर बाल बहुत कम हो गए हैं।
सर टीचर्स के हो जाते हैं अक्सर हाँ।
हाँ।
<laughs> तो ये आपका लुक कब था सर?
ये लुक सर 2 साल पहले जब 2021-22 में था।
अच्छा, ठीक है। I am also in this blanket same colour. Sir ये ब्लैंकेट क्लास में क्यों ले गए आप?
अ, सर ये क्लास है रात में 3 बजे रिकॉर्ड कर रहा था मैं।
अच्छा।
हाँ, मतलब अ, वो ऐसा था कि मुझे कहीं जाना था 3 दिन के लिए और हम चाह रहे थे कि 3 दिन क्लास ऑफ ना हो, क्लास चली जाए।
हुँ।
तो लंबे ड्यूरेशन का नहीं, डेढ़-डेढ़ घंटे का मैंने एक ही दिन में 6 वीडियो रिकॉर्ड किया था।
अच्छा।
हाँ, तो दिन में 2 पढ़ाया था लाइव और 4 रात भर में रिकॉर्ड किया था मैंने। तो जो 4 रिकॉर्ड कर रहा था ना तो ठंड बहुत थी, ये जनवरी का है वीडियो, तो ठंड बहुत थी, मैंने कंबल <laughs> कंबल पहन लिया।
हाँ। <laughs> बहुत बढ़िया। I really salute ND appreciate and efforts of dedication no one can sir ये कमेंट तो कितना अच्छा है सर।
हाँ सर, मतलब अ, ऑनलाइन में क्या होता है कि हम जैसे आप यकीन नहीं करोगे अ, मैं अगर आपकी ही बात करूँ तो आप ये इमेजिन नहीं कर सकते कि बच्चा आपको कितना पसंद करता है।
हुँ।
आप एक पटना में चले जाओ और आप रोड पे चलो, सब चलोगे तो आपको 10 मिनट में ऑटो से रुकवा रुकवा के बच्चे आएंगे मिलने के, अरे यार आशु सर आपके एक्सपेरिमेंट की वीडियो मैंने देखे हैं।
बिल्कुल।
मतलब आपको यकीन नहीं होगा कि आपको बच्चा इतना रिस्पेक्ट और प्यार करता है, क्योंकि ऑनलाइन में हम कभी इसको फील नहीं कर पाते ना।
सही बात है सर। नहीं कर पाता सर।
बच्चा कहीं और बैठा है, हम कहीं और बैठे हैं और वो इमोशनल बॉन्ड बन जाता है।
हुँ।
तो ये है, मतलब बच्चे रिस्पेक्ट तो करते ही हैं।
बहुत बढ़िया। ये तो सर आपको अलग-अलग कंट्री से, अलग-अलग जगहों से
नॉर्थ कोरिया ऐसा ऐसा मैंने तो नहीं देखा, लव फ्रॉम सन।
सर एक्चुअली आपने युगांडा से लिख पर ये सर बच्चों ने देखो आपको प्यार दिया हुआ है कहाँ-कहाँ से।
युगांडा तो है ही।
सर एक ने तो मार्स से भी दिया हुआ है देखो।
अच्छा। ये कहीं नहीं, ये झोपड़ी में बैठा हुआ है, लिखता वहां से बस। <laughs> ये वीडियो जब अपन पढ़ा रहे होते हैं ना लाइव भी, तो मतलब आप इमेजिन करो बच्चा कहाँ-कहाँ बैठ के लेक्चर देख रहा होगा। मतलब गाँव में बच्चा एकदम नदी किनारे बढ़िया चलती हवा में, मतलब बताओ हम तो यहाँ पे स्टूडियो में बैठ के पढ़ा रहे हैं उसी एसी में एकदम वो माहौल में, और बच्चा एकदम खुले में छत पे बैठ के लेट के, मतलब बढ़िया माहौल रहता है।
सही बात है सर। हाँ। बहुत बढ़िया सर। यार वे गुंडे हाँ, सर ये क्या है? क्लास का गुंडा एक ही है वो है एमआर। और ये तो सर ये तो अभी अलग सर ने ही बोला था शायद।
आप हाँ, हाँ, मतलब अभी वो बच्चे बदमाशी करते हैं ना, तो मैं ऑफलाइन में भी ये बोला करता था कि देख भाई क्लास का गुंडा एक ही है, वो मैं हूँ, तो यहाँ पे चलेगा तो मेरा ही।
हुँ, बढ़िया सर। <laughs>
और मतलब एक और था कि जंगल का शेर एक ही हो सकता है, दो नहीं हो सकता।
हाँ।
तो
सर आप तो आप पीडब्ल्यू के टीचर भी डरते हैं आपसे?
नहीं, नहीं, कोई नहीं डरता।
<laughs> हाँ।
मतलब हाँ, जो नहीं मिले हैं ना, उनमें ऐसा है, जैसे जैसे बहुत सारे लोग जो नहीं मिले मेरे से कभी, तो उनमें ऐसा है कि ये आदमी बहुत गुस्सा करता है और बहुत चिल्लाता है, बहुत रूड है, ऐसा है, मतलब लोगों में है।
हुँ। हाँ।
लेकिन जो एक बार मिल लेता है वो कहता है कि अरे यार तुम्हारा तो मतलब एकदम अजीब सा अ, सिनारियो है कि क्लास में कुछ और होते हो, बाहर कुछ और होते हो।
हुँ। सही सर बिल्कुल, हाँ।
मतलब कोई गेस ही नहीं कर सकता कि आ, तुम बोलते भी नहीं।
<laughs>
तो मेरा मतलब जो भी है, जो एग्रेशन है या गुस्सा है या प्यार है, वो सब सिर्फ कैमरे में बच्चों के लिए ही है।
बहुत बढ़िया सर।
मतलब घर वाले भी परेशान रहते हैं कि कुछ बोलो, कुछ बात करो।
हम्म।
दोस्त भी रहते हैं, जैसे हम जब ग्रुप में मिलते हैं, जैसे हमारे जो दोस्त सर्कल है, अब तो आप भी हो <laughs> या फिर जो हम लोग बैठते हैं कभी बातें करते हैं, तो सबसे ज्यादा जो बोलता है वो है पंकज सिजारिया।
अच्छा।
मतलब वो बहुत एक्सट्रोवर्ट है, बातें करता है। अच्छा, और जो ज्यादा सेंस ऑफ ह्यूमर वाली बात करता है, जो कॉमेडी वाली बात करता है, वो है सचिन जाखड़।
हम्म। अच्छा।
हाँ, मतलब वो जब हम बैठे रहेंगे ऑफिस में भी, अलग सर हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो उसकी बातों पे लोग बहुत अ, मतलब हंसते हैं।
हम्म।
वो सोचते हैं अरे यार तुम इतना कैसे सोच लेते हो, तुम तो गलत फील्ड में आ गए।
हम्म। <laughs>
वो बेचारा कहता है नहीं नहीं मैं पढ़ाता भी अच्छा हूँ। <laughs> कई बार कई बार होता है हम कहते हैं यार तुम्हारा फीडबैक तो इसी वजह से बना रहता है क्लास में, क्योंकि वो क्लास में भी मतलब पढ़ाते पढ़ाते बच्चों से ऐसी बातें करता है जो मतलब बच्चों को लगता है कि हाँ यार मतलब अच्छे सेंस ऑफ ह्यूमर है उसका, बहुत बढ़िया।
<laughs> हम्म।
और मेरा है कि मैं चुप रहता हूँ, मतलब मैं ना बोल ही नहीं पाता कुछ भी ज़्यादातर। मतलब अभी अभी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि शायद ये कैमरा है <laughs> और अपन बैठे हैं, तो अब धीरे धीरे तो हो होने लग गया।
अ, सारा क्लास में ऐसे क <laughs>
मतलब स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट था मैं।
हुँ। Till now I was thinking that all teachers teach online in underwear but today my sir मैंने तो निक्कर में बहुत पढ़ाया है सर वैसे।
नहीं, आ, अपन भी निकर पर आते हैं। और ये उसी का वीडियो, जैसे ऑनलाइन क्लास में इंगेजिंग की जब हम बात करते हैं ना, तो आजकल बच्चा ये सोचता है कि ऑफलाइन जाना चाहिए, ऑनलाइन जाना चाहिए।
हाँ। <laughs> हुँ।
तो एक चीज़ है कि ऑफलाइन में आपने भी पढ़ाया है, हमने भी पढ़ाया है, कितने बच्चे डाउट पूछते हैं?
बहुत कम सर, बहुत कम।
नेग्लिजिबल, एकदम नेग्लिजिबल। मतलब आप देखो 80% बच्चा पूरे साल ऑफलाइन में पढ़ता है, शायद ही वो कोई डाउट पूछता है पूरे जीवन में, डाउट नहीं पूछता।
नहीं पूछते। हम्म।
उसके बाद हम जब पनिशमेंट की बात करते हैं तो बच्चा गलती करता है, लेकिन हम ऑफलाइन में कितना पनिश करते हैं? शायद नहीं करते हैं, हम पनिश भी नहीं करते।
हुँ, नहीं।
लेकिन ऑनलाइन में क्या है कि पनिशमेंट का मेरा सिस्टम है थोड़ा सा, जैसे हाँ, बच्चा जैसे ही नए क्लास में आता है तो वो एक प्लास्टिक का चप्पल खरीद के रख लेता है।
अच्छा।
मतलब ये सिस्टम है बना हुआ, उसको बता दिया जाता है कि तुम प्लास्टिक का, कई बच्चे होंगे अगर वीडियो देख रहे होंगे तो बताएंगे कि सबके पास प्लास्टिक के चप्पल होंगे घर में, या फिर जो चप्पल पहनता है वही यूज कर लेता है वो, ठीक है।
अच्छा। ठीक है।
या फिर पुराना चप्पल कोई है वो धो धा के रखता है बगल में, मतलब चप्पल रखता है जो पढ़ाई लिखाई करने के लिए, तो वो लैपटॉप, फोन, कॉपी, किताब तो रखता ही है, साथ में एक चप्पल भी रखता है बगल में।
अच्छा।
और एक सिस्टम और है कि एक पैर पे खड़े होने का, जैसे मान लीजिए कि बच्चा पढ़ रहा है, अब उसने, मैंने सवाल पूछा, उसने गलती कर दिया, तो बोला एक चप्पल मारो तुरंत, तो बच्चा वो चप्पल मारता है।
अच्छा।
या फिर हमने बोल दिया कि अब अगले पाँच मिनट तक लिटरली तुमको एक पैर पे खड़े होकर लेक्चर देखना है, तो बच्चा, और स्टार्टिंग में जब मैं करता तो मेरे से भी गलती हो जाता था, बच्चा कहता सर आप भी एक पैर पे खड़े होके करो, तो मैं भी करता था एक पैर पे खड़े होके थोड़ी देर तक, चलो मतलब फन है, ठीक है, कनेक्ट करेंगे बच्चों से, तो ऐसा रहता है।
बहुत बढ़िया सर। <laughs> अच्छा। सही बात है। बहुत बढ़िया सर।
तो मैं ये पढ़ा रहा था, ये वही अठारह घंटे वाली वीडियो का है। तो उस समय तो जूते वूते पहन के गए थे कि यार मतलब लंबा पढ़ाना है तो पैर में पेन नहीं होना चाहिए।
हाँ। <laughs>
तो बच्चा कह रहा है कि सर, एक मैंने बोला कुछ बच्चे ने गलत किया, एक पैर पे खड़े हो जाओ। तो चलो अरे सर आप ना हाफ पैंट पहन के पढ़ाते हो, आपके पास पैंट नहीं है। <laughs> मैंने बोला मेरे पास पैंट नहीं, दिखाता हूँ मेरे पास क्या है।
हाँ।
इसलिए मैंने ऐसे किया था बस।
ठीक है। 2 और ठीक है। MR sir wear sunglasses to protect sun from his eyes.
ये बच्चे ऐसे एडिट करते हैं ना, यही था क्लास का गुंडा मैं।
ये तो बच्चे ने एडिट किया हुआ है। हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ हाँ,
ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? जो फिज़िक्स से डरता है वो एमआर से पढ़ता है और फिर एमआर से फिज़िक्स से खेलते हैं।
हमारा स्टार से फिर से खेलता है हमारा स्टार, लगा डाला तो फिजिक्स जिंगा लाला।
फिर सर ये क्या है?
<laughs> ये मैं पटना में रह रहा था कुछ दिनों तक, मैं पटना में रहा था।
ये कहाँ की वीडियो? अच्छा।
तो मैं पटना में वही तो कह रहा था ना अभी आपसे कि आप पटना में जाओगे तो आप सुबह दूध लेने भी जा रहे हो तो भी बच्चा मिलेगा, आप अगर पार्क में जा रहे हो तो भी मिलेगा, आप अगर चिड़ियाघर में जा रहे हो तो भी मिलेगा।
हुँ।
तो एक संडे को मैं ऐसे ही गया था, वहाँ पे एक चिड़ियाघर है, वहाँ पे घूमने गया था, तो वहाँ पे एक बच्चा मिला मुझे ये, और बोल बोला सर आए आप एमआर सर हो?
ठीक है। अच्छा।
मैंने बोला हाँ। फिर बात हुई तो ये बच्चा का ट्रेन था उसी दिन, वो गोरखपुर जा रहा था और उसका गोरखपुर एम्स में एडमिशन मिला था। तो बता रहा था कि सर आपसे ही पढ़े थे, और तो उसने अपनी जर्नी बताई कि सर मैं इस बैच में था, ऑनलाइन पढ़ा था और मेरा सिलेक्शन हो गया।
बहुत बढ़िया सर।
तो वही मैंने रिकॉर्ड किया था, वही से उसी, उसी जगह पे रिकॉर्ड किया था, वही है ये।
अच्छा और ये अच्छा ये उसका वीडियो है। बहुत बढ़िया sir.
Thank you, thank you so much.
Thank you.
मतलब ये मेरे लिए बहुत पहला एक्सपीरियंस था, तो पता नहीं मैंने कितना मतलब बच्चों के लिए एंगेजिंग रहा और मजा आया कि नहीं आया।
Sir जाते जा हाँ, अरे! अरे सर बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा मतलब सर लगा ही नहीं कि पहला था ये तो।
तो
सर जाते-जाते बच्चों को क्या आप एक मैसेज देना चाहेंगे?
बच्चों को देख भाई, मतलब आ, देखो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि सही क्या है गलत क्या है, तो लाइफ में ना तो कुछ एग्जाम एग्जैक्टली सही है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, ना यूनिवर्सल मतलब करेक्ट है, ना यूनिवर्सल रॉन्ग है। सब कुछ फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे और टाइम पे डिपेंड करता है।
बहुत बढ़िया।
जैसे दोस्ती करना, बातें करना, चिल मारना, घूमना, यूट्यूब पे वीडियो देखना गलत थोड़ी ना है, सही है एकदम।
बिल्कुल नहीं।
लेकिन गलत और सही का टाइमिंग एक होता है कि कब तुम्हें क्या करना चाहिए।
हुँ।
लाइफ में एक बार आपको सन्यासी वाला जीवन जीना पड़ेगा, एक बार आपको बहुत एक्सट्रीम लेवल पे जाके संघर्ष करना पड़ेगा, और वो कब करोगे वो आप पे डिपेंड करता है।
बहुत बढ़िया।
अगर आप अभी नहीं कर रहे हो तो शायद आप एसएससी की तैयारी करते समय करोगे, या फिर उसके आगे अगर एसएससी की तैयारी करते समय भी नहीं करते हो तो शायद आप जब आप प्राइवेट जॉब करोगे, ऑफिस में जाओगे, तब संघर्ष करोगे।
बहुत बढ़िया।
तो मेहनत कभी ना कभी एक बार एक डेल्टा टी में करना पड़ेगा। अब वो कब करना चाहते हो आप भी डिसाइड कर लो।
हाँ।
मैं बहुत अच्छे मतलब स्कूलिंग नहीं है मेरा, नहीं है।
हुँ, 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 हुँ।
अब ये बात मैं अगर किसी को कहूं तो शायद बिलीव ना करे कोई, लेकिन ये फैक्ट है।
नहीं सर, मुझे नहीं हुआ था।
अब मतलब वेरीफाई कर सकते हो, घर वाले भी जानते हैं मेरे, मतलब यहाँ पे आके झूठ तो नहीं बोलूंगा मैं। तो ये फैक्ट है, मैंने मेहनत नहीं करी बचपन में, बहुत गुंडागर्दी और इलेवन ट्वेल्थ में जब पढ़ते थे तो ये सारी चीजें करी। लेकिन फिर मैं जब बीएससी में आया या बीएससी से पहले या और जब मैंने टीचिंग स्टार्ट करी तब बहुत ज्यादा संघर्ष किया, बहुत मतलब रात रात भर पढ़ते थे आठ आठ घंटे, तब जाके एक घंटे का कंटेंट तैयार होता था। तो उस समय मेहनत करा।
हुँ।
अभी आप मेहनत कर लोगे तो आप शायद डॉक्टर बन जाओगे। उस समय मेडिकल कॉलेज में तो रिलेटिवली कम ही संघर्ष होगा ना जितना अभी है।
सही बात है।
तो सक्सेस के लिए बेटा एक बार आपको संघर्ष करना पड़ेगा, लाइफ में सेक्रीफाइस करना पड़ेगा और उसके बाद आप चिल रह सकते हो। और सही गलत के चक्करों में कभी मत पड़ना।
हुँ।
मतलब मैं ये बच्चों को कहना चाहता हूँ कि एग्जैक्टली हंड्रेड परसेंट सही कुछ नहीं है, हंड्रेड परसेंट गलत कुछ नहीं है।
कुछ नहीं।
सही गलत सिर्फ टाइमिंग होता है करने का।
सही बात है। सर बहुत अच्छा लगा। बहुत-बहुत शुक्रिया आप आए sir.
Thank you so much,
Thank you so much sir. Thank you. Thank you sir, thank you.
thank you so much.